अब वैकेंसी एक साल हो गया, वैकेंसी नहीं आई, तो वो जो पीरियड था एक साल का, अपन एक्सपेक्टेशन में रहते हैं, लोगों से सुनते हैं कि 2 महीने बाद आने वाली है, फिर वो वैकेंसी आती नहीं है 2 महीने बाद, तो बहुत डिसहार्टनिंग लगता है एकदम कि पूरा ही होप से टूट जाती है। तो कई मोमेंट्स ऐसे भी थे कि मैं कुछ समय पे ऐसा सोचता था कि यार वैकेंसी नहीं आएगी तो क्या होगा, कि मेरे बाकी जैसे स्कूल के फ्रेंड्स थे उन लोगों का, वो लोग सब अच्छे इंस्टीट्यूशंस में थे, उन लोगों का प्लेसमेंट हो चुका था, तो एक पीयर प्रेशर भी रहता है, एक वो प्रेशर भी था। एक ये प्रेशर भी था कि यार बाकी लोग इतना अच्छा कर रहे हैं, जैसे एडवोकेसी भी है एक ऑप्शन, तो लोग उसमें अच्छा करने लगे थे जो मेरे बाद स्टार्ट किए थे, तो एक इनसिक्योरिटी वहाँ पे भी थी। पर जैसे जैसे प्रोसेस बढ़ी वैसे वैसे खुद को डेवलप किया उस चीज़ को लेके। अब मैंने इस ड्यूरेशन में बुक्स भी पढ़ना चालू करी, जैसे कुछ बुक्स मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ग्रिट बाय एंजेला डकवर्थ पढ़ सकते हैं, आप एटॉमिक हैबिट्स पढ़ सकते हैं, आप लांस आर्मस्ट्रॉन्ग की एक ऑटोबायोग्राफी थी वो पढ़ सकते हैं। तो ऐसे मैंने बुक्स उसमें पढ़ना चालू करा, तो मुझे अपने आप एक चीज़ रियलाइज हुई कि जो great things take time. तो वही मुझे ऐसा लगा कि मुझे अपने आप पे फोकस करना चाहिए रादर देन अदर पीपल, कि जैसे मैं पीयर प्रेशर में भी पहले आ रहा था, तो वो चीज़ नहीं करना चाहिए, मुझे खुद पे फोकस करना चाहिए। अब जैसे हर इंसान का स्ट्रगल अलग है, हर की जर्नी अलग है, हर का टाइमलाइन अलग है।
Hello everyone, welcome to Alec for Judiciary. जैसा कि किसी भी मंजिल का एक सफर होता है और उस सफर की एक कहानी होती है, और आज जो कहानी हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं वो कहानी है मिस्टर पुष्पेंद्र गर्ग की, जिन्होंने हाल ही में मध्य प्रदेश सिविल जज 2021 के एग्जाम का जो रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है उसमें 62nd rank secure की है। तो आइए बातचीत करते हैं मिस्टर पुष्पेंद्र गर्ग से। <clears throat> So Pushpendra, first of all many many congratulations for this achievement.
Thank you so much इतने वार्म welcome के लिए।
Please introduce yourself to our viewers.
Ji, my name is Pushpendra Mohan Garg. I was born and brought up in Bhopal. Recently, I have secured 62nd rank in the Madhya Pradesh Civil Judge Junior Division Examination 2021.
<clears throat> तो जैसा कि आपने बताया कि आपका प्लेस ऑफ रेसिडेंस भोपाल है, तो आपकी स्कूलिंग भोपाल से ही हुई है?
जी। जी, मेरी schooling international public school Bhopal से हुई है।
All right. Pushpendra, अपनी फैमिली के बारे में कुछ बताएं।
जी, मेरी फैमिली में मेरे फादर प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं, 47 इयर्स हो गए हैं उनकी प्रैक्टिस को। मेरी मदर योगा इंस्ट्रक्टर हैं और हाउसवाइफ हैं। मेरी दो एल्डर सिस्टर्स हैं। एल्डर सिस्टर मेरी मेरी एल्डर सिस्टर का एक ब्रांड है सुपर लर्निंग एट होम, जो टॉडलर्स को पढ़ाते हैं। यंगर सिस्टर का भी ब्रांड है जो एंटरप्रेन्योर है, क्रॉचेटिंग इंडिया नाम है उस ब्रांड का। जी।
मतलब देखा जाए तो काफ़ी डाइवर्सिटी है फैमिली में ना, कि फादर प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं, mother yoga instructor and house wife हैं, उसके बाद जो सिस्टर्स हैं वो एंटरप्रेन्योर हैं।
जी। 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 जी।
<clears throat> तो इस डाइवर्सिटी के कारण आपको कभी ऐसा नहीं लगा कि आपको अपना जो प्रोफेशन है उसको चूज करने में कोई डिफिकल्टी हो रही है?
जी, डिफिकल्टी तो एज सच कभी नहीं लगी है, क्योंकि डाइवर्सिटी तो है पर मेरा पूरा लीगल बैकग्राउंड है।
हम्म। हम्म।
जैसे मेरे फादर प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हैं, मेरी जो एल्डर सिस्टर हैं उनने अपना ब्रांड चालू करने से पहले वो लीगल कंप्लायंस मैनेजर थी आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल में, जो कि कॉर्पोरेट लॉ लॉयर थी वो।
हम्म। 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 हम्म।
और जो मेरे ब्रदर इन लॉ है, एल्डर ब्रदर इन लॉ, वो civil judge हैं मध्य प्रदेश जुडिशरी में।
हम्म। हम्म।
जी।
जी। <clears throat> तो कहीं ना कहीं हम जो आप आज जो हम देख रहे हैं पुष्पेंद्र को कि वो civil judge का एग्जाम उन्होंने क्लियर किया है, तो ये जो एक जो लॉ प्रोफेशन था उसके प्रति जो रुचि थी आपके परिवार में, तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगता है कि ये जो आज आप जिस मुकाम तक पहुंचे हैं तो उसका जो क्रेडिट है वो इस जो एटमॉस्फेयर था उसको जाता है, इस एम्बिशन को जाता है।
जी, बिल्कुल। एक पार्ट ऑफ क्रेडिट इसको भी जाता है एटमॉस्फेयर को, क्योंकि अपन बचपन से देखते हैं कि फादर के केसेस चल रहे हैं, वो डिस्कशंस होते हैं टेबल पे, तो एक थोड़ी सी रुचि अपने आप हल्की सी डेवलप होने लगती है।
हम्म। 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 हम्म।
बाकी 10th के समय सिलेक्शन ऑफ सब्जेक्ट्स के समय मुझे फुल फ्रीडम थी कि क्या आपकी रुचि जिसमें है, आपका इंटरेस्ट किसमें लाई करता है कि आप वो सब्जेक्ट्स लें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए मैंने मैथ साइंस लिया था, PCM with physical education.
हम्म। hmm. हम्म।
और फिर मैंने एक्सप्लोर किया था कि मुझे क्या करना है, और मैंने आईआईटी जेई की प्रिपरेशन भी करी थी स्टार्ट में, क्योंकि मुझे पहले ऐसा लगता था, क्योंकि मेरा जो फ्रेंड सर्कल था स्कूल में वो सब आईआईटी जेई के लिए प्रिपरेशन कर रहे थे, तो मैं एक तरीके से थोड़ा सा इन्फ्लुएंस्ड भी था कि मैं भी इसमें रुचि रखता हूँ तो मैं इसमें आगे बढ़ता हूँ।
हम्म।
तो मैंने उसकी भी प्रिपरेशन करी थी। बाद में मुझे रियलाइज हुआ कि ये मेरी फील्ड नहीं है, तो इसलिए फिर मैं लॉ के लिए गया।
तो उसका आप इसको थोड़ा एलेबोरेट करके बताएंगे कि अब आपने जैसे देखा कि आपके जो फ्रेंड्स हैं वो कहीं ना कहीं जो आईआईटी जी जैसे एग्जाम से इंजीनियरिंग की जो फील्ड है उसकी तरफ उनका रुझान है, और आपकी जो फैमिली का जो बैकग्राउंड है वो कहीं ना कहीं एक डाइवर्सिटी उसमें है ना, लीगल प्रोफेशन में भी हैं कुछ लोग, उसके बाद डिफरेंट जो स्टार्टअप्स हैं वो भी हैं आपके फैमिली का अगर बात की जाए तो। इसके बाद वो एक क्या पॉइंट था जिससे आपको ये क्लैरिटी आई कि ये अब लॉ की तरफ ही जाना है, मतलब जो अपना जो आप इंजीनियरिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं और उसके बाद आपको इतनी सारी चीजें देखने के बाद भी आपको ऐसा लगा कि यार ये सब मेरे लिए नहीं है, लॉ सबसे अच्छा लगेगा, एक बेटर कैरियर ऑप्शन रहेगा।
जी जी।
हम्म।
एक्चुअली मैं अपने फादर और अपने सिस्टर्स को अपना मेंटर मानता हूँ। उन लोगों ने मुझे बचपन से देखा है कि मैं किस चीज़ में इंटरेस्ट रखता हूँ। तो जब प्रिपरेशन का टाइम था तो मैं जब आईआईटी जेई के पेपर के लिए अपीयर हुआ तो उसमें मेरा 3 मार्क्स से रह गया था। तो तब मैंने थोड़ी अपनी काउंसलिंग करवाई।
हम्म।
मेरे फादर ने सोचा कि इतनी प्रिपरेशन के बाद एक बार देखना चाहिए कि कैसा है, क्योंकि मुझे भी अंदर से थोड़ा सा लग रहा था कि I can explore myself more, कि किस जगह मेरा इंटरेस्ट लाई करता है, क्योंकि मुझे उस समय जो आईआईटी जेई के सब्जेक्ट्स थे वो इतने अंदर से समझ में नहीं आते थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो प्रिपरेशन तो मैंने करी पर मेरा इतना इंटरेस्ट लाई नहीं कर रहा था। मुझे ड्यूरिंग the preparation ये चीज़ समझ में आई थी। फिर मैंने जब अपनी काउंसलिंग करवाई, अपने सिस्टर्स ने मुझे अच्छा ऑप्शन बताया, मेरे ब्रदर इन लॉ ने मुझे बताया कि एक बार लॉ में भी देख सकते हैं, तो उसमें मेरा इंटरेस्ट लॉ में आया।
हम्म।
तो फिर स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज जो है बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी का डिपार्टमेंट ऑफ लॉ, उसमें मुझे एनरोल किया मैंने खुद को।
हम्म। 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 हम्म।
और बस फिर वहाँ से कॉलेज की प्रोसेस चालू हुई तो मेरा अपने आप इंटरेस्ट डेवलप हो गया लॉ में।
तो ये बहुत एक अच्छी बात है जो पुष्पेंद्र ने शेयर किया आज इस इंटरव्यू के माध्यम से कि आप जब आप अपना कैरियर हम जब डिसाइड करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा जो एक रहता है ना कि यार इसमें हमें वो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन नहीं लग रही है ना, इसमें वो हमें किक नहीं मिल रही है, वो कहीं ना कहीं एक वो पॉइंट आता है कि हमें किक नहीं मिल रही है इसमें, हम पढ़ रहे हैं वो इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि बाकी सब पढ़ रहे हैं, है ना, क्योंकि इसमें एक बेहतर फ्यूचर है इसलिए हम इसकी तरफ जा रहे हैं। लेकिन आप ये देखिए कि इतना डाइवर्सिटी है, जो पुष्पेंद्र की जो फैमिली है उनके अगर प्रोफेशन की बात की जाए, उसके बाद उन्होंने फुल फ्लेज्ड प्रिपरेशन की आईआईटी जेईई की, और उसके बाद उन्होंने ये फाइनल डिसीजन लिया कि ये सब मेरे लिए बेहतर नहीं है, मेरे लिए जो बेहतर ऑप्शन कैरियर ऑप्शन रहेगा वो लॉ रहेगा। तो अब इतने सारे एनालिसिस के बाद वो इस डिसीजन पे पहुंचे हैं। तो एक जो कहीं ना कहीं हम लोगों के मन में जो एक अनसर्टेनिटी रहती है कि ये कैरियर ऑप्शन बेहतर है, ये बेहतर है, तो आज इस इंटरव्यू के माध्यम से ये बात जो पुष्पेंद्र ने कही, मैं उसी बात को आगे बढ़ा रहा हूं कि आप पहले अपने आप को जहां जहां आपको डाउट लगता है कि ये कैरियर ऑप्शन मेरे लिए बेहतर है, उसके बारे में थोड़ी जानकारी एक्यूमुलेट कीजिए और उसको एनालाइज कीजिए, उसके बाद अपने डिसीजन पर पहुंचिए कि मेरे लिए सबसे बेहतर क्या रहेगा। <clears throat> तो ये बात रही कि law as a career option. तो जैसा कि आपने बताया कि आपकी जो ग्रेजुएशन है वो बरकतुल्लाह यूनिवर्सिटी भोपाल से हुई है, तो अपने कॉलेज के बारे में बताइए, जो आपका ग्रेजुएशन का जो पीरियड था उसके बारे में बताएं आप कि आपका ओवरऑल जो डेवलपमेंट था, आपने अपनी पर्सनैलिटी में वो क्या क्या चेंजेस देखे after getting admission in the college.
After getting the admission in the college मुझे ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि एक जो अपन बबल क्रिएट करके रखते हैं कि IITs, nationals and different recognised institution, कि लोगों को फिर स्टेट गवर्नमेंट के कॉलेजेस में आने में थोड़ा सा कोप करने में वो लग जाता है, वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते जी, परहेज करते हैं।
परहेज करते हैं।
पर जब मैं एंटर हुआ स्टेट गवर्नमेंट कॉलेज में, तो तब मुझे ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि ये इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है कि वो कितना खुद को ग्रो करे। तो जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट है वो मुझे ऐसा लगा कि ये इंडिविजुअल डिफरेंट एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करे। जैसे स्टेट गवर्नमेंट कॉलेजेस खुद से इनिशिएटिव लेके खुद से पार्टिसिपेट नहीं करवाते, मतलब कि जो लेवल ऑफ नेशनल्स और आईआईटीज रहता है कि क्लब्स रहते हैं वहाँ पे, तो वो चीज़ लैक करती है। पर वो चीज़ इसीलिए लैक करती है क्योंकि इंडिविजुअल जो बच्चे होते हैं वो खुद इस चीज़ का इनिशिएटिव नहीं लेते कि इसमें पार्टिसिपेट करें, आगे बढ़ें। तो ये मुझे चीज़ लगी थी। मैंने अपने फ्रेंड्स के साथ जो मुझे कॉलेज में मिले उनके साथ मैंने different moot courts, paper presentations और दूसरी जगहों पे पार्टिसिपेट किया, स्पोर्ट्स इवेंट्स में पार्टिसिपेट किया। तो मुझे उस चीज़ का बहुत फ़ायदा मिला था जो मेरी पर्सनालिटी में डेवलपमेंट हुआ। बाकी कॉलेज लाइफ मैंने खूब एंजॉय करी थी।
तो जैसा कि अभी पुष्पेंद्र ने जिस बात का जिक्र किया है वो ये है कि जैसे होता है ना कि डिफरेंट जो नेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं, जैसे हम बात की लॉ की अगर बात करें तो नेशनल यूनिवर्सिटीज़ हैं, और बाकी मेडिकल फील्ड की बात करें तो डिफरेंट जो स्टेट या फिर नेशनल यूनिवर्सिटीज़ हैं जो, तो कहीं ना कहीं उनको प्रेफरेंस ज़्यादा दी जाती है। और हमारे मन में भी कहीं ना कहीं ये बात बैठी हुई है कि आप अगर इन यूनिवर्सिटीज़ में अगर आपको एडमिशन नहीं मिलेगा तो आपकी ओवरऑल डेवलपमेंट आपका उस तरीके से बेहतर तरीके से नहीं हो पाएगा। तो पुष्पेंद्र ने कहीं ना कहीं इसी बात को रिवर्ट करते हुए जो बताया है कि आपके अंदर जो एक्सप्लोर करने की जो एक कहती है ना कि एक पोटेंशियल होता है या फिर एक जो इंकरेजमेंट होती है आपकी, तो वो बहुत जरूरी है। आप जो भी कॉलेज अगर आप ज्वाइन कर रहे हो तो आपके मन में आपकी जो थॉट प्रोसेस है बहुत क्लियर होनी चाहिए कि यहाँ पर जितनी अपॉर्चुनिटीज मुझे मिलेंगी मैं सारी अपॉर्चुनिटीज को अवेल करूंगा, एक्सप्लोर करूंगा और अपने लिए एक बेहतर जो डेवलपमेंट हो सकता है वो मैं इस कॉलेज से ग्रास्प करूंगा।
इसमें एक और चीज़ ऐड करना चाहूँगा मैं कि अपन खुद के लिए भी अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं।
बिल्कुल।
जी।
जैसे कॉलेजेस में अगर आप मान के चलो आप किसी कॉलेज में गए तो वहां पर आपको लगता है कि इस पर्टिकुलर एक्टिविटी के लिए कोई एक सोसाइटी होनी चाहिए, एक कोई ग्रुप होना चाहिए, तो अगर उसका इनिशिएटिव आपको लगता है कि ये पहले से स्टेबलाइज्ड होना चाहिए ऐसा कुछ, लेकिन ऐसा भी होता है कि आप खुद से भी इनिशिएटिव लेके इस तरह के डिफरेंट सोसाइटीज या क्लब्स आप खुद से स्टेबलाइज करवा सकते हो, क्रिएट करवा सकते हैं। तो ये रही एक <clears throat> जो ग्रेजुएशन की बात थी, जो ग्रेजुएशन का एक्सपीरियंस था आपका, तो वो आपने शेयर किया। अब ग्रेजुएशन चल रही थी, उसके साथ में अब ये तो क्लियर था कि जो करना है वो लीगल एरेना है, उसी में करना है, है ना, ये बात बहुत क्लियर हो चुकी थी।
जी।
उसके बाद अगर हम लॉ की बात करें तो उसमें भी डिफरेंट हमारे देखे जाए तो डिफरेंट स्ट्रीम्स हैं, डिफरेंट स्कोप्स हैं, अपॉर्चुनिटीज हैं।
जी।
आप लिटिगेशन, जैसे कि आपके फादर लिटिगेशन कर रहे थे, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड लॉयर हैं वो। उसके बाद <clears throat> आपने जैसा बताया कि आपके जो ब्रदर इन लॉ हैं वो civil judge हैं।
जी।
तो ये जो जज बनने का जो थॉट था, पहली बार जो थॉट आया, तो क्या फैमिली का जो लीगल बैकग्राउंड है वो इंस्पिरेशन थी, या फिर कोई ऐसी कोई और कहानी थी जिसने आपको इंस्पायर किया कि डिफरेंट जो कैरियर ऑप्शंस हैं उसमें से जज को, जुडिशरी है उसको चुनना है?
जी। इसमें जो लीगल बैकग्राउंड मेरा है उसने एक रोल ये प्ले किया कि वो एज अ कैटलिस्ट काम किया कि जो मेरी जर्नी थी उसमें मुझे बहुत हेल्प हुई इस लीगल बैकग्राउंड की।
हम्म। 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 हम्म।
पर जो मेरा डिसीजन था जुडिशरी को ऑप्ट करने का, वो मेरे पर्सनल चॉइस थी।
हम्म। हम्म।
एज कि मेरे फादर ने और मेरी सिस्टर ब्रदर इन लॉ ने मुझे सजेस्ट किया था कि आप हर जगह इंटर्नशिप कीजिए जहाँ पे आपका इंटरेस्ट लाई करे, जहाँ पे आपको वर्क एज अ फ्लो लगने लगे कि एज अ फ्लो हो रहा है, आपको मज़ा आ रहा है वो काम करने में, तो आप उसे परस्यू करो आगे। तो इंटर्नशिप्स मैंने हर जगह करी, एनजीओज में करी, वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशंस में करी, कॉरपोरेट ऑफिसेज में करी, अंडर अ लॉयर करी, जुडिशरी के अंडर करी। जुडिशरी में एज सच इंटर्नशिप नहीं कर सकते, पर मैंने ऑब्जर्व किया अपने ब्रदर इन लॉ को, तो मुझे एक ये चीज़ समझ में आई है मेरे अंदर कि मुझे जुडिशरी करना है, मतलब judiciary is a very good option for me and my interest lies in it.
हम्म। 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 हम्म।
तो जुडिशरी मैंने इसलिए चूज करी।
ये सबसे अच्छी बात जो यहाँ निकल के आती है वो ये है कि आप जो होती नहीं कहीं सुनी बातें होती कि आपने किसी से सुन लिया कि यार ये जो कॉर्पोरेट लाइफ है वो अच्छी नहीं है, उसका जो वर्किंग जो कल्चर है वो काफ़ी टॉक्सिक है। उसके बाद जो अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो, लिटिगेशन करना चाहते हो, तो आपको इनिशियल ईयर्स में काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ेगा, है ना। और अगर आप जुडिशरी को एज अ कैरियर ऑप्शन देख रहे हैं तो उसके रिलेटेड भी आपको बहुत सी जो उसकी डीमेरिट्स हैं या फिर इस तरह की बातें आपको सुनने में आएंगी। तो उसमें सबसे अच्छा ये है कि अगर आपको कोई कैरियर ऑप्शन चुनना है तो आप पहले से अपने आप को एक्सप्लोर करो, आप एक्सपीरियंस लो, क्योंकि आपके पास जब आप ग्रेजुएशन में होते हो, कॉलेज में होते हो, तो आपके पास उतना वक्त रहता है कि आप जो भी डिफरेंट जो भी आपको प्रोस्पेक्टिव कैरियर ऑप्शंस लगते हैं आप उनमें जाके एक बार देख सकते हैं, अपना एक्सपीरियंस देख सकते हैं कि आपको कैसा लग रहा है। अब चाहे कॉर्पोरेट इंटर्नशिप्स की बात की जाए, है ना, चाहे आप जुडिशियल क्लर्कशिप कर सकते हो, किसी जज को आप एसोसिएट कर सकते हो उसकी फंक्शनिंग में। उसके अलावा आप किसी एडवोकेट के अंडर आप प्रैक्टिस कर सकते हो एज अ इंटर्न।
तो उससे आपकी ये जो क्लैरिटी है, आपका जो ओपिनियन रहेगा वो काफी इन्फॉर्म्ड रहेगा। आपको कभी ये डाउट नहीं होगा कि अगर आपने इस पर्टिकुलर ऑप्शन को अपना एज अ कैरियर ऑप्शन चुना है तो आपको कभी रिग्रेट नहीं होगा उस बात को लेके। स्ट्रगल हो सकता है बट रिग्रेट नहीं होगा।
रिग्रेट नहीं होगा।
तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट बात है जो मेरे हिसाब से आप जब भी अपना कैरियर ऑप्शन चुने तो पुष्पेंद्र की ये बात आप जरूर याद रखें। तो आपका ये फाइनल डिसीजन हो गया था कि जुडिशरी की प्रिपरेशन करनी है, civil judge बनना है। तो एक तो होता है कि हमने सोच लिया है कि हाँ प्रिपरेशन करेंगे और वो सारी चीजें हैं। उसके बाद एक आती है कि एक सीरियस नोट पे एक पॉइंट होता है जब से हम सीरियस नोट पे प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं कि हाँ अब जो प्रिपरेशन करेंगे अब हम एक बेहतर डायरेक्शन में करेंगे, एक बेहतर तरीके से करेंगे। तो वो क्या पॉइंट ऑफ टाइम था जब से आपने सीरियस प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी थी civil judge की, उसके बारे में बताएं।
ओके। मैंने डिसीजन फिफ्थ ईयर के स्टार्टिंग में बना लिया था कि मुझे जुडिशरी करनी है, पर वो इतना मजबूत नहीं था एकदम से कि मैं अपनी सीरियस प्रिपरेशन चालू कर दूँ।
हम्म
मुझे अपने कॉलेज की चीज़ें भी देखनी थी, क्योंकि मैं इवेंट्स भी ऑर्गेनाइज करता था।
हम्म।
तो मुझे ये लगता था कि this is the last year I can enjoy, और फिर तो लगना ही है काम पे। तो इसलिए फिर मैंने जब ग्रेजुएशन मेरी ओवर हुई, फिर मैंने अपनी सीरियस प्रिपरेशन चालू कर दी थी।
ग्रेजुएशन आपकी 2018 में कंप्लीट हुई, तो 2018 से आपने सीरियस प्रिपरेशन अपनी स्टार्ट कर दी थी।
18। जी। जी।
तो <clears throat> एक सवाल रहता है एस्पिरेंट्स के दिमाग में कि जैसे कि आपने 2018 में प्रिपरेशन स्टार्ट की और फाइनली आपका जो रिजल्ट आया वो 2023 में आया, ठीक है।
जी।
आपकी बाकी प्रोसेस, पूरा प्रोसेस थी, प्रिपरेशन का पार्ट था, जर्नी थी, है ना। तो देखा जाए 2018 से 2023 का तो 5 इयर्स का एक पीरियड था।
जी।
तो एक इससे एक सवाल आता है जो बहुत से एस्पिरेंट्स उनके दिमाग में एक सवाल रहता है कि एक स्पेसिफिक कोई पीरियड है, अगर उस पीरियड में अगर हम तैयारी फुल डिसिप्लिन के साथ, डेडिकेशन के साथ करें तो हमारी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगी एक बेहतर तरीके से। तो वो आपको क्या लगता है, आपको इस जर्नी को ऑब्जर्व करने के बाद कि वो क्या पीरियड है कि अगर आपके लाइफ में कोई ऑब्स्टिकल्स नहीं आ रहे हैं आपकी प्रिपरेशन में, आप कंटिन्यूअसली प्रिपरेशन अपनी कर रहे हो, तो इतने पीरियड में आपकी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगी?
इसमें मेरे हिसाब से जो टाइम पीरियड अगर ऊपर से देखें बर्ड व्यू से कि क्या लेना चाहिए, क्या होना चाहिए, तो वो मेरे हिसाब से 1 या 2 ईयर का होना चाहिए मेनली।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है।
एंड बस इसमें पूरी चीज़ डिपेंड करती है इंडिविजुअल के ऊपर।
हम्म
वापस वही चीज़ आ जाती है कि वो कितना सीरियसली कर रहा है, कितना डिसिप्लिन्ड वे में है, कितना फोकस है, क्या उसको यही करना है आगे।
हम्म हम्म हम्म
या कुछ बच्चे होते हैं जो ग्रेजुएशन चालू, कॉलेज चालू होने से पहले सोच के बैठे रहते हैं कि मुझे जज जुडिशरी ज्वाइन करनी है, विदाउट एक्सप्लोरिंग कि उनका इंटरेस्ट कहाँ लाया करता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये बहुत डिपेंड करता है कि उनको कितना डेडिकेटेडली इसके लिए प्रिपेयर करना है। मेरे हिसाब से आइडियली 1 या 2 इयर्स में हो जानी चाहिए। बाकी एक मैम है सुनीता मैम, जो कहती हैं कि आपको वो कुर्सी जब तक नहीं मिलेगी जब तक आप उसके काबिल नहीं हो जाते, तो वो पीरियड उसमें आ जाएगा। जी।
तो यही है कि अगर आप 1 ईयर की एक कंप्लीट प्रिपरेशन अगर आप करते हैं, है ना, एक प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ, डेडिकेशन के साथ, तो आपकी प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाएगी, है ना।
जी।
Final selection is a different thing, लेकिन एक बात होती है कि प्रिपरेशन आपकी कंप्लीट हो जाएगी, तो उसके लिए 1 ईयर का पीरियड, 1.5 ईयर का पीरियड सफिशियंट है, उतने में आपकी प्रिपरेशन हो जाती है।
जी। सफिशिएंट। जी।
ठीक है, तो ये आपने प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी अपनी 2018 में। उसके बाद एक सवाल आता है कि सेल्फ स्टडी की जाए या फिर किसी इंस्टीट्यूशन की हेल्प ली जाए। ये एक बहुत बड़ा सवाल रहता है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये बात चलती रहती है कि सिलेक्शन तो आपकी सेल्फ स्टडी करवाती है, बाकी इंस्टीट्यूशन का तो बहुत छोटा एक रोल रहता है।
जी।
तो ये आपका पर्सनल इसके बारे में मैं जानना चाहूंगा कि आपका क्या ओपिनियन है, और अगर आप जो सुनते आते हैं, आप या तो एक तो ये बताएं आपको कि आपने जो सुनने में आपके आया है उसको देख के आपको क्या लगता है, और एक आपने जो पर्सनल एक्सपीरियंस किया है उसको देख के क्या लगता है।
जी। इसे मैं स्टार्ट सुनने से करूँगा कि अपन क्या सुनते हैं लोगों से।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो इसमें पहला चीज़ ये आती है कि लोग बहुत फोकस करते हैं कि आप सेल्फ कर सकते हो तैयारी, कि खुद से पढ़ के घर पे आराम से हो जाती है।
हम्म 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 हम्म
पर जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस आया है, मैं इसे अपने फर्स्ट अटेम्प्ट के बेसिस के थ्रू एक्सप्लेन करना चाहूँगा, एग्जाम्पल के थ्रू।
हम्म हम्म हम्म
तो जो मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था, जैसे मैं ग्रेजुएट हुआ, मैं जिस समय ग्रेजुएट हुआ उसके एक वीक आफ्टर वैकेंसी आ गई थी अगस्त में।
हम्म
तो 2 मंथ्स का टाइम मिला था मुझे। तो मुझे ये लगा था कि मैं पहले एक बार अटेम्प्ट करता हूँ सेल्फ स्टडी करके कि मैं कितना, मतलब कहाँ पे स्टैंड करता हूँ। तो जब मैंने वो चीज़ पढ़ी, तो फिर जब मैं उसमें फेल हुआ, उस अटेम्प्ट में मैं क्लियर नहीं कर पाया अपना प्रीलिम्स का एग्ज़ाम, तो मुझे ये चीज़ रियलाइज हुई कि मैं जो चीज़ पढ़ रहा था वो एकदम ऑपोजिट थी जो एक्चुअल सेक्शन कहता है उस चीज़ से।
हम्म हम्म
क्योंकि जितना डीप में ये जुडिशरी की प्रिपरेशन लगती है, उतना कॉलेज में एकदम से नहीं पढ़ पाते, अगर अपन फोकस कॉलेज में नहीं है तो अपना कि जुडिशरी अटेम्प्ट करना है, जैसे बाद में मेरा ग्रेजुएशन के बाद आया।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे ऐसा लगता है कि कोचिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि प्रिपरेशन में। वो एज अ कैटलिस्ट भी काम करती है जिनकी प्रिपरेशन ऑलरेडी अच्छी है, जो सेक्शंस की अच्छी अंडरस्टैंडिंग रखते हैं, जो कमेंट्री कॉलेज में बहुत अच्छी पढ़ चुके हैं। पर एक गाइडिंग, एक डायरेक्शन मिल जाता है कोचिंग के थ्रू कि आपको इसी रोड से जा सकते हैं आप, या जैसा भी रहे, एक मेंटर रहता है आपके ऊपर कि आपको कहाँ गलती कर रहे हो आप, एक गाइडिंग डायरेक्ट गाइडिंग रहता है।
हम्म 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 तो पुष्पेंद्र ने जो अभी बात की उससे एक बात निकल के आती है कि आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं, आप किसी इंस्टीट्यूशन के साथ अपनी प्रिपरेशन करते हैं, ये आप पे, ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, ठीक है। अब तो इसमें बात ये आती है कि आप सेल्फ स्टडी करके पहले देखें, है ना, उसके बाद आप अपनी गलतियों को रियलाइज करें अगर आपसे कुछ गलतियां हो रही हैं। मतलब आप सिर्फ इस बात पे ना जाएं कि सेल्फ स्टडी करके हो जाएगा, है ना। अगर आपको लगता है कि आपको इंस्टीट्यूशन की हेल्प लेनी है तो आप लें। अगर आपको लगता है कि आप सेल्फ स्टडी से आपकी प्रिपरेशन बेहतर चल रही है और आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा तो आप सेल्फ स्टडी करें, है ना। ये आपकी पर्सनल चॉइस है, लेकिन आपका ये डिसीजन बहुत इन्फॉर्म्ड होना चाहिए क्योंकि आपकी एक गलती आपको बहुत पीछे ले जा सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इंस्टीट्यूशन की जैसा बताया कि पुष्पेंद्र ने बताया कि इंस्टीट्यूशन की जो आपकी प्रिपरेशन जो हेल्प रहती है वो इस तरह की रहती है कि कहीं ना कहीं आपको एक प्रॉपर डायरेक्शन मिलती है, आपको प्रॉपर गाइडेंस मिलती है कि कहीं आप गलत डायरेक्शन में तो नहीं चले गए हैं, आपकी प्रिपरेशन में क्या कमियां रह रही हैं, उसका क्या होती है आपको प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद एक फीडबैक मिलता रहता है। और सबसे बड़ी बात है कि आप पे एक अकाउंटेबिलिटी रहती है कि आपको टेस्ट देना है, आप जो भी आपके मेंटोर हैं, जो आपके टीचर हैं, वो आपसे पूछेंगे कि आपसे ये गलतियां हो रही हैं, आपकी गलतियां रिपीट कैसे हो रही हैं, कहीं ना कहीं इस तरह की आपको हेल्प मिलती है।
जी जी। बिल्कुल।
तो जैसा कि पुष्पेंद्र आपने एक बात नोटिस की होगी कि आफ्टर फाइनल सिलेक्शन बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिसका फोटो आपको डिफरेंट जो कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं उनके चैनल्स पे मिल जाएगा, उनके जो बैनर्स हैं उस पर मिल जाएगा, है ना।
जी जी जी
तो इसमें एक जो बात रहती है कि आप डिफरेंट इंस्टीट्यूट से कहीं ना कहीं कोई ना कोई सर्विस अवेल करते हो, इसलिए आपका फोटो वहाँ वो पोस्ट होता है या फिर वो कन्वे करना चाहते हैं उस बात को।
जी
लेकिन सबसे उसमें एक जो मुझे फ्लॉ लगता है वो ये है कि बात पूरी तरह से क्लियर नहीं होती है, क्लैरिटी नहीं आती है कि किसी पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन से आपने कौन सी सर्विस अवेल की है।
जी
तो इससे जो एस्पिरेंट है, जो किसी इंस्टीट्यूशन के साथ जुड़ना चाहता है, उसके सामने मिसलीडिंग फैक्ट्स जाते हैं, है ना।
जी
वो ये डिसीजन नहीं ले पाता कि ये पर्टिकुलर कैंडिडेट इस कोचिंग इंस्टीट्यूशन का था या फिर इस पर्टिकुलर कोचिंग इंस्टीट्यूशन से इसने ये सर्विस अवेल की थी और इस कोचिंग इंस्टीट्यूशन से इसने ये सर्विस अवेल की थी। तो इसके बारे में आपका क्या ओपिनियन है?
जी, इसमें मेरा ये ओपिनियन है कि जिस कैंडिडेट ने, जैसे उसका हर जगह फोटो लग रहा है उसके पोस्टर्स पे अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के, तो उसने कोई ना कोई सर्विसेज ऑब्वियसली अवेल करी है, तभी वो लोग एंटाइटल्ड हैं उसका लगाने के लिए। बाकी रही बात क्लैरिटी की, तो इसमें मैंने पहली बार ऐसा देखा है कि alec इंस्टीट्यूशन जो है इसने प्रॉपर जिनका भी पोस्टर लगाया है या जिनका भी पोस्ट शेयर करे हैं उसमें प्रॉपर लिख रखा है कि उनने कौन से कोर्सेज लिए थे, क्या किस कौन सा बच्चा कौन से कोर्स लेके सेलेक्ट हुआ है, किसने कौन सी सर्विसेज अवेल की है।
हम्म। हम्म।
तो ये क्लैरिटी रखने का मुझे बहुत अच्छा सिस्टम लगा था। जी।
तो आपका इस बारे में ये ओपिनियन है कि सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं उनको ये क्लैरिटी रख, हाँ मतलब एक रखनी चाहिए, मतलब एक कहीं ना कहीं हम इस बात को कहें कि ये एक मोरल ऑब्लिगेशन है कहीं ना कहीं, जिस हिसाब से हम जो जिस टीचिंग जो प्रोफेशन उसको जो रेस्पेक्ट मिलती है, उस रेस्पेक्ट को बनाए रखने के लिए ये क्लैरिटी बहुत जरूरी है।
क्लैरिटी रख सकते हैं जी। जी। और ये क्लैरिटी मेनली स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी है।
हम्म।
टीचिंग प्रोफेशन के एथिक्स वगैरह सब एक पोजीशन पे आके रुक जाते हैं।
हम्म।
मेनली जो बेनिफिशियरी है वो है स्टूडेंट, जिसके लिए ये इंस्टीट्यूशंस बने हैं।
हम्म। हम्म।
तो उनके मेन बेनिफिट के लिए क्लैरिटी अगर हो तो ज़्यादा अच्छा है। मैं ऐसा रिकमेंडेशन दूंगा।
हाँ, मतलब जो कैंडिडेट जो सिलेक्ट हो गया है उसको कहीं ना कहीं इस बात पे अगर उसको मौका मिलता है तो उसको क्लैरिटी देनी चाहिए।
देनी चाहिए। जी।
वो उसका कहीं ना कहीं एक मोरल ऑब्लिगेशन है जो उसको फुलफिल करना चाहिए।
जी।
तो जैसा कि आपने जिक्र किया कि alec इंस्टीट्यूट के साथ आपने जैसे पर्टिकुलर कोर्स एनरोल किया था आपने, तो उसके बारे में आप कुछ बताना चाहें, आपका कैसा एक्सपीरियंस था, कैसी जर्नी थी आपकी?
हाँ। पहले मैंने जब अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करी थी फर्स्ट सेकंड अटेम्प्ट के बाद, क्योंकि दोनों अटेम्प्ट एक साथ आ गए थे, सेकंड अटेम्प्ट को के बाद मैं इंदौर शिफ्ट हुआ था अपनी प्रिपरेशन के लिए। उसके बाद जब कोरोना वायरस हिट हुआ, उसके बीच में कोई वैकेंसी नहीं थी। कोरोना वायरस हिट होने के बाद मैं भोपाल वापस अपने होम शिफ्ट हुआ था। फिर मैंने alec की सर्विसेज ली थी, जिसमें पहला था कि मेरा तब तक प्रीलिम्स क्रैक नहीं हो पाया था एमपी जुडिशरी का। तो मैंने पहले प्रीलिम्स के लिए प्रीलिम्स मॉक टेस्ट सीरीज ली थी, जो मुझे बहुत बेनिफिट हुआ उसका। उसमें 2-3 फीचर्स मुझे बहुत अलग लगे बाकी इंस्टीट्यूशन से जो मॉक टेस्ट सीरीज प्रोवाइड कर रहे थे। पहला उसमें फीचर ये था कि कंपटीशन का पता चल रहा था कि बाकी स्टूडेंट्स कितना स्कोर कर रहे हैं, आप कितना स्कोर कर रहे हैं, रैंकिंग्स थी। मुझे हमेशा से थोड़ा सा कॉम्पिटिटिव माहौल अच्छा लगता है कि आपके आसपास का जो एटमॉस्फेयर है उसमें लोग कैसा स्कोर कर रहे हैं, कैसा क्या कर रहे हैं, तो आप भी अवेयर रहते हो अपनी प्रिपरेशन को लेके कि आप कहाँ जा रहे हो, आप कौन से डायरेक्शन में जा रहे हो। तो वो जो प्रीलिम्स मॉक टेस्ट सीरीज थी वो मुझे बहुत हेल्प करी। सेकंड की डाउट सॉल्विंग सेशंस होते थे, तो वो भी बहुत अच्छे थे। बाकी बाद में मैंने जब मेरा प्रीलिम्स क्रैक हो गया था तो मैंने मेंस मॉक टेस्ट सीरीज के लिए एनरोल हुआ था मैं alec से, जिसमें नितेश सर और पूजा मैम का गाइडेंस बहुत अच्छा मिला मुझे आंसर राइटिंग में, वो मुझे बहुत हेल्प हुआ। मैंने ऑफलाइन मेथड चूज़ किया था, तो वो भी बेनिफिट हुआ कि मुझे लोग जितने, जब मैं मॉक टेस्ट देने आता था तो मुझे एटमॉस्फेयर पूरा एग्जाम जैसा मिलता था, तो वो मुझे एग्जाम हॉल में बहुत हेल्प हुई थी उस चीज़ की कि मुझे लग नहीं रहा था कि मैं मेंस का एग्जाम दे रहा हूँ, मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं मॉक टेस्ट दे रहा हूँ अपना कोई।
फिर बाद में जब मेरा मेंस क्लियर हुआ इस 2021 वैकेंसी में, तो मैं इंटरव्यू प्रोग्राम के लिए एनरोल हुआ, जहाँ पे वापस मैं कहना चाहूँगा कि नितेश सर के गाइडेंस के थ्रू मुझे बहुत हेल्प हुई कि मैं बहुत कैमरा कॉन्शियस हो जाता हूँ। तो कैमरा कॉन्शियस होने के साथ ही जब मैंने मॉक इंटरव्यूज दिए तो मेरी वो झिझक हटी एक, तो वो मुझे बहुत हेल्प हुई। जी।
तो ये थी आपकी जो alec के साथ जो आपका एसोसिएशन था, जो जर्नी थी, वो आपने शेयर की।
जी।
तो आपका जैसे पुष्पेंद्र, आपने एक बात नोटिस की होगी, जैसे फाइनल सिलेक्शन होने के बाद कहीं ना कहीं ये होता है कि आपसे जो उम्मीदें होती हैं वो बढ़ जाती हैं, और वो उम्मीदें क्या होती हैं कि जो एस्पिरेंट्स होते हैं, जो कहीं ना कहीं आपके आसपास लोग होते हैं जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके आप एक रोल मॉडल बन जाते हो, है ना। और अब उस रोल मॉडल बनने के बाद में एक जो बात हमें एक अप्रोच है वो सामने आती है, वो ये आती है कि एक आइडियलिस्टिक अप्रोच आपको देखने को मिलती है। वो क्या रहती है कि मैंने अपनी जो प्रिपरेशन थी वो दिन में 12 to 14 hours में प्रिपरेशन करता था, अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं रहती थी तो मैं तारों की रोशनी के नीचे पढ़ता था। तो इस तरह की कहीं ना कहीं बातें हैं जो एस्पिरेंट के सामने जाती है, तो वो अपनी प्रिपरेशन को डरते बहुत हैं। उनको ये लगता है कि पता नहीं मतलब क्या ही एक रॉकेट साइंस है जो हमें करनी है, उसके बाद ही हमारा सिलेक्शन होगा।
जी।
तो मैं जानना चाहता हूँ कि जैसे जो आपकी जो जर्नी रही है 2018 से लेकर 2023 तक, वो एक बहुत लंबा पीरियड था, एक लॉन्ग पीरियड था। तो अब ये जो जर्नी थी उसमें आपने एकेडमिकली कैसे अपने आप को स्ट्रोंग रखा और मेंटली कैसे स्ट्रोंग रखा, क्योंकि आपका एक वक्त के बाद आप प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो आपको मोटिवेशन गिरता है।
जी।
तो प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू, तीन जो स्टेजेस थी, उसमें मैं चाहता हूं कि आप हर एक स्टेज में जो आपने एकेडमिकली जो आपका जो प्रिपरेशन थी उसके बारे में आप बताएं, और उसके साथ साथ जो आपके ऑब्स्टिकल्स थे, जो हर्डल्स थे, उसके बारे में बताएं, जिससे एक एस्पिरेंट को ये पता चलना बहुत जरूरी है कि जो एक बशीर बद्र साहब का एक शेर है कि ये फूल मुझे कोई विरासत में मिले हैं, तुमने मेरा कांटों भरा बिस्तर नहीं देखा। तो ये बात कन्वे होना बहुत जरूरी है, तो इसके बारे में आप बताएं।
जी जी बिल्कुल। जी, मुझे ये क्वेश्चन सुन के मुझे अपने जैक के इंटरव्यू की याद आ गई, जिसमें 10 to 11 questions एक साथ इंटरव्यू शूट करता है और आपको आंसर करने होते हैं वो। तो ये आंसर थोड़ा सा समय ले सकता है। इसे मैं चालू अपने कॉलेज डेज से चालू करूंगा इस आंसर को कि जब मैंने पहला डिसीजन लिया था, जो सीरियस नहीं था एक्चुअल में, कि मुझे जुडिशरी करनी है फिफ्थ ईयर के स्टार्टिंग में, कि तब मैं ऐसा समझता था इस एग्जाम को कि ये बहुत लाइट एग्जाम है, it is just like a semester exam. तो मेरी प्रिपरेशन भी उसी हिसाब से रहती थी कि मैं सोचता था कॉलेज लाइफ भी इंजॉय कर लो, लास्ट ईयर है, पर साथ में लोगों को देखता था अपने क्लास वालों को पढ़ते हुए, तो मुझे भी लगता था कि थोड़ा पढ़ें। फिर जब एक प्रोफेसर हैं श्रीवास्तव सर, मैं उनसे मिलने गया था जब हमारी ग्रेजुएशन हुई, तो उन्होंने एक चीज़ बताई थी, एक चीज़ बोली थी कि जब आप रिंग में उतरते हो लाइफ के, तो जो पंचेस लाइफ आपका ओपोनेंट है, तो जो जो पंचेस मारता है वो सारे पंचेस ही नॉकआउट पंचेस होते हैं, कि मतलब कोई भी ऐसा नहीं रहेगा कि आप डॉज करो या कुछ करो, आपको सारे लेने हैं, आपको पूरा डिफेंस भी अपना रेडी रखना है, तो आप उस हिसाब से प्रिपरेशन रखो। तो जब मुझे पहला नॉकआउट पंच मिला अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में, तब मुझे इस एग्जाम की सीरियसनेस पता चली कि ये कितना, मतलब मुझे अपना इनपुट देना है, मुझे कितना अपने आप को इम्प्रूव करना है, मैं कहाँ लैक करता हूँ, मैं इतना जो पहले लाइटली लेता था इस एग्जाम को कि मैं क्रैक कर लूँगा, मुझ में पोटेंशियल है, वो बिलीफ तो था मुझ में, पर उसका कोई बेस नहीं था क्योंकि मैंने वो अटेम्प्ट कभी नहीं किया था। जब मैंने वो फर्स्ट अटेम्प्ट किया तब मुझे उसकी सीरियसनेस पता चली। तो फिर मैंने जैक भी दिया, जैक से मुझे अपने इंटरव्यू स्किल्स पता चले 2018 में ही, क्योंकि मैं कॉन्फ्रेंस आउट हुआ था, मेरी स्क्रीनिंग क्लियर हो गई थी, फिफ्थ डे में आउट हुआ था उसमें। फिर जब मैं जैक का इंटरव्यू क्वालिफाई नहीं कर पाया, तब मुझे एक्चुअली लगा कि ये नॉकआउट पंच पहले वाले से भी तेज था, तो ऐसे और आ सकते हैं अगर मैं और प्रिपेयर्ड नहीं रहा। तो जब मैं इंदौर शिफ्ट हुआ फिर प्रिपरेशन करने के लिए, क्योंकि मुझे ऐसा रियलाइज हुआ कि मुझे घर में रह के थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है पढ़ाई करने में, क्योंकि एक एटमॉस्फेयर घर में एज सच मेरे परिवार में आज तक किसी ने कॉम्पिटिटिव के लिए कोई बैठा नहीं है, सीए एग्जाम छोड़ के। मेरी एक कज़न सिस्टर है, उन्होंने सीए क्लियर किया था, वो भी उन्होंने बाहर प्रिपरेशन करी थी, तो कोई गवर्नमेंट ऑफिसर नहीं था। तो इसलिए मुझे मेरे फादर ने बोला कि आप बाहर रह के प्रिपरेशन करो। मेरे ब्रदर इन लॉ ने भी मुझे रिकमेंड किया कि आप बाहर रह के करोगे तो आपको एक अलग एटमॉस्फेयर मिलेगा, जो मुझे अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में समझ में आ गया था कि घर में रह के प्रिपरेशन थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि घर में ऑब्स्टेकल्स बहुत रहते हैं कि काम रहता है, दूसरी ड्यूटीज़ रहते हैं आपके। तो मैं शिफ्ट हुआ इंदौर, मैंने वहाँ से प्रिपरेशन चालू करी। फिर एमपी की वैकेंसी 2 महीने बाद ही आ गई जब मैंने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करी। तो फिर उस वैकेंसी में मैंने अपना जान झोंक दी, बहुत अच्छे से वो एग्ज़ाम दिया। तो मेरा प्रोजेक्टेड स्कोर 119 हो रहा था, और जो मेरे मेंटर थे वहाँ पे रहमान सर, उन्होंने बताया कि 118 जा सकता है। अब क्या होता है कि इसमें कैलकुलेशन में भी प्रॉब्लम हो जाती है। तो मेरा एक्चुअल स्कोर 117 आया, अब एक मार्क से मैं रह गया। तो उस चीज़ का दुख भी बहुत हुआ। तो जैसे कि आपने ऑब्स्टेकल्स की बात करी, तो ये चीज़ धीरे धीरे मुझे रियलाइज हो रही थी कि कैसे अपन किसी चीज़ के लिए आगे मेहनत और करें, ये शॉर्टकमिंग्स खुद की अपना अपन एनालाइज करें, तभी अपन आगे बढ़ सकते हैं।
हम्म। हम्म।
फिर उसी वैकेंसी के जस्ट बाद जब रिजल्ट आया, फरवरी में रिजल्ट आया था, तो नहीं सॉरी मार्च में रिजल्ट आया था, तो मार्च के एंड में ही 31 मार्च को मेरा आरजेएस का पेपर था, राजस्थान का, Rajasthan judicial services।
Rajasthan judicial services.
तो वो मैंने दिया। वो अब जब रिजल्ट आया था तो मैं पूरा मतलब टूट टाइप का सा जाते हैं कि अपन ने इतनी मेहनत करी और अपन का क्लियर नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
और अपन देखते हैं कि अपने फादर मदर सिस्टर एक्सपेक्टेशंस रहती हैं उन लोगों की कि ये इतनी मेहनत कर रहा है, तो वो ब्रेक होती हुई दिखती है अपन को जब अपन उन्हें रिजल्ट बताते हैं।
जो एक्सपेक्टेशंस रहती हों। हम्म। हम्म।
तो फिर मैंने कहा, फिर मैं उससे थोड़ा सा उभरा, मैंने कहा कि अभी 17 डेज बचे हैं आरजेएस के लिए, तो मैं आरजेएस के लिए प्रिपेयर करता हूँ।
हम्म। हम्म।
फिर मैंने आरजेएस के लिए प्रिपेयर किया, मैं अपीयर हुआ उसमें, फॉर्चुनेटली वो मेरा क्लियर हो गया प्रीलिम्स।
हम्म।
फिर आरजेएस के एक महीने बाद ही छत्तीसगढ़ का पेपर था, मैं छत्तीसगढ़ में अपीयर हुआ उसकी प्रिपरेशन करके, उसमें मेरा 1 मार्क से रह गया फिर से प्रीलिम्स।
हम्म।
फिर एक हवा चली थी कि एमपी की वैकेंसी 1-2 महीने में आ सकती है, क्योंकि उसी समय रिजल्ट आया था उसका आगे चल के।
हम्म।
तो उस एक्सपेक्टेशन में मैंने अपनी प्रिपरेशन चालू कर दी। अब जब प्रिपरेशन चालू करी तो एक थॉट ये आया था कि मतलब मुझे ऐसा लगता था कि यार वैकेंसी क्यों नहीं आ रही, वैकेंसी क्यों नहीं आ रही।
हम्म।
जैसा अभी लोगों का थॉट है कि वैकेंसी लास्ट टाइम तो मेंस के रिजल्ट के पहले आ गई थी।
हम्म। पहले आ गई थी।
अब इस एक्सपेक्टेशन में कैंडिडेट रहता है कि वैकेंसी नहीं आ रही है तो मैं पढ़ाई तब से करूंगा जब वैकेंसी आ जाएगी।
हम्म। हम्म।
तो तब मुझे ऐसा लगता था, मैं अपने प्रिपरेशन एकदम से इतनी नहीं कर पाता था जितना मैं इनपुट तब दूंगा जब वैकेंसी आएगी।
हम्म।
मैं इस चीज़ का वेट करता था। फिर मुझे मेरे मेंटर ने, मेरे ब्रदर इन लॉ ने और बाकी लोगों ने ये चीज़ समझाई कि एक बात बताओ कि अगर अभी आपको मेंस का एक एक पेपर दूं मैं तो आप पूरा कर लोगे? तो मुझे अंदर से थोड़ा शेकी लगा कि मैंने कहा नहीं, मैं आंसर राइटिंग की तो मैंने आज तक प्रैक्टिस ही नहीं करी है। तो उन्होंने मुझे रिकमेंड किया कि आप पूरी फुल ऑन प्रिपरेशन कीजिए तीनों स्टेजेस के मिला के, और जब आपको ऐसा लगने लगे कि आप फुल ऑन प्रिपेयर्ड हैं, मतलब आप पूरा आप एकदम judge की तरह आपको लग रहा है कि आप फुल प्रिपेयर्ड हैं, तो आप अपनी प्रिपरेशन को थोड़ा लाइट कीजिए फिर, कि मतलब कि फिर आप कुछ और काम करो। तब मुझे ऐसा रियलाइज हुआ कि सही बात है कि अब मैं वैकेंसी का वेट करूंगा तो जब अगर वैकेंसी आ जाएगी तो फिर तो मैं प्रीलिम्स में लग जाऊंगा, और मेंस के लिए वो जो 2 महीने का टाइम मिलता है वो सफिशिएंट नहीं है।
हम्म।
अब वैकेंसी एक साल हो गया वैकेंसी नहीं आई, तो वो जो पीरियड था एक साल का, अपन एक्सपेक्टेशन में रहते हैं, लोगों से सुनते हैं कि 2 महीने बाद आने वाली है, फिर वो वैकेंसी आती नहीं है 2 महीने बाद, तो बहुत डिसहार्टनिंग लगता है एकदम कि पूरा ही होप से टूट जाती है। तो कई मोमेंट्स ऐसे भी थे कि मैं कुछ समय पे ऐसा सोचता था कि यार वैकेंसी नहीं आएगी तो क्या होगा, कि मेरे बाकी जैसे स्कूल के फ्रेंड्स थे उन लोगों का, वो लोग सब अच्छे इंस्टीट्यूशंस में थे, उन लोगों का प्लेसमेंट हो चुका था, तो एक पीयर प्रेशर भी रहता है, एक वो प्रेशर भी था। एक ये प्रेशर भी था कि यार बाकी लोग इतना अच्छा कर रहे हैं, जैसे एडवोकेसी भी है एक ऑप्शन, तो लोग उसमें अच्छा करने लगे थे जो मेरे बाद स्टार्ट किए थे, तो एक इनसिक्योरिटी वहाँ पे भी थी। पर जैसे जैसे प्रोसेस बढ़ी वैसे वैसे खुद को डेवलप किया उस चीज़ को लेके। अब मैंने इस ड्यूरेशन में बुक्स भी पढ़ना चालू करी, जैसे कुछ बुक्स मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ग्रिट बाय एंजेला डकवर्थ पढ़ सकते हैं, आप एटॉमिक हैबिट्स पढ़ सकते हैं, आप लांस आर्मस्ट्रॉन्ग की एक ऑटोबायोग्राफी थी वो पढ़ सकते हैं। तो ऐसे मैंने बुक्स उसमें पढ़ना चालू करा, तो मुझे अपने आप एक चीज़ रियलाइज हुई कि जो great things take time. तो वही मुझे ऐसा लगा कि मुझे अपने आप पे फोकस करना चाहिए रादर देन अदर पीपल, कि जैसे मैं पीयर प्रेशर में भी पहले आ रहा था तो वो चीज़ नहीं करना चाहिए, मुझे खुद पे फोकस करना चाहिए। अब जैसे हर इंसान का स्ट्रगल अलग है, हर की जर्नी अलग है, हर का टाइमलाइन अलग है, तो जब मेरी डेस्टिनी में जो चीज़ लिखी होगी अपन उस हिसाब से भी कर सकते हैं। बाकी मैं लक पे एज सच बिलीव नहीं करता, मुझे ऐसा लगता है कि अपन अपना लक खुद बनाते हैं, तो उसी पे मैंने फिर प्रिपरेशन चालू कर दी। अब आरजेएस का जब प्रीलिम्स निकला तो उसका मेंस का टाइम आया। अब एक ऑब्स्टैकल मेरे पास ये हुआ कि जब मेरा क्लियर हुआ तब से मुझे 1 मंथ मिला था, क्योंकि उसकी एक एडिशनल लिस्ट आई थी, उसमें मेरा आरजेएस क्लियर हुआ था। तो जब लिस्ट आई तब मुझे एक्चुअली एलर्जीज हो गई थी कुछ, तो मुझे समय ही नहीं मिला उसके लिए प्रिपेयर होने का आरजेएस के लिए। तब मुझे एक, मैं अपने सारे कैंडिडेट्स जो भी व्यूअर्स हैं उनको ये रिकमेंड करूँगा कि आप अपॉर्चुनिटी का वेट मत कीजिए कि वो आपके सामने आए। जैसे मेरा आरजेएस क्लियर हुआ तो मैंने उसका पढ़ना चालू किया, तो ये चीज़ आप वेट ना करें क्योंकि अपॉर्चुनिटी कभी भी आ सकती है, आपको हमेशा उसके लिए प्रिपेयर्ड रहना है। तो जब आरजेएस का क्लियर हुआ और मैं एलर्जी से सफ़र कर रहा था, तो वो डॉक्टर भी उस समय डिटेक्ट नहीं कर पा रहे थे कि क्या एलर्जीज हैं। एलर्जीज मुझे बाद में जाके समझ में आई कि एलर्जी के कारण हो रहा था। तो आरजेएस का मेंस मुझे 10 डेज मैं फिट था देने के लिए, और एग्ज़ाम के 3 दिन पहले मुझे वापस एलर्जीज हिट कर गई थी कुछ, तो मैं इंजेक्शन वगैरह लगवा के पेपर देने गया था, नेबुलाइज वगैरह ये सब वो सब करवा के। तो उस समय भी ये मोटिवेशन था कि मुझे अपीयर होना है, मतलब कि कुछ भी हो जाए एक बार मैं अपीयर होऊंगा मेंस में, कि मुझे एक्सपीरियंस मिलेगा, भले ही मैं कुछ भी लिख के आऊँ, भले ही कैसा भी मेरा पेपर जाए, मैं प्रिपेयर्ड नहीं हूँ, पर मुझे एटलीस्ट इतना तो आता है कि क्या सब्जेक्ट है वो।
तो मैं अपीयर होने गया, मैं अपीयर किया उसमें RJS mains में। अनफॉर्चुनेटली मेरा 19 नंबर से रह गया, पर ये था कि मतलब मैंने बिना प्रिपरेशन के इतना स्कोर कर लिया था। तो एक पॉजिटिव मुझे वहाँ से ये चीज़ मिली कि अपन डायरेक्शन में थोड़ा सही जा रहे हैं।
हम्म।
तो ये एक मेरे को मोटिवेशन का काम किया। बाकी मैं आगे प्रिपरेशन करता गया। फिर वैकेंसी सितंबर 2020 में आई, जब कोरोना हिट हो गया था। कोरोना से वापस रिकवरिंग फेज चल रहा था। तो जब वैकेंसी आई तब बहुत खुश थे, पर फिर वहाँ पे ये सवाल था कि पेपर कब होगा।
हम्म।
तो अब पेपर एक्सटेंड होता गया होता गया, दिसंबर आ गया सितंबर से। तो उसमें भी एक एम्बिग्यूटी थी कि कब होगा, हो सकता है कि आगे और खिंच जाए, क्योंकि इतने रूमर्स उस समय उड़ते हैं कि अनसर्टेनिटी बहुत रहती है।
हम्म। अनसर्टेनिटी बहुत थी।
अब ये यूपीएससी की तरह सेंट्रलाइज्ड नहीं है कोई कि इस डेट को होगा, यूपीएससी पे होगा तो होगा ही, कि इस ईयर वैकेंसी आनी है तो होगी ही।
होगा तो होगा ही। हम्म। हम्म।
अब जैसे एमपी की वैकेंसी 2019 जनवरी में पहला प्रीलिम्स हुआ था, उसके बाद मार्च 2021 में जाके इसका दूसरा प्रीलिम्स हुआ।
हम्म। हम्म।
तो ये जो पीरियड था इसमें बनाना खुद को एक वो चीज़ थी कि मैं रिकमेंड करूंगा कि आप वेट कीजिए, आप खुद को उसमें इम्प्रूव कीजिए, चीज़ें अपने आप बनती जाएंगी। कि इतना पीरियड लगा तो आप इसमें किसी को दोष मत दीजिए, किस्मत को मत दीजिए। कुछ लोग बहुत किस्मत को दोष देते हैं कि मेरे साथ ही हो रहा है ऐसा, पर कोई कारण होता है किसी चीज़ के पीछे। मैं ऐसा बिलीव करता हूँ कि अगर गॉड आपको रोक, मतलब गॉड बोल रहा है कि ये वैकेंसी में आपका 0.5 से रहा है, तो ज़रूर वो आपको कुछ आप में इम्प्रूवमेंट चाह रहा है कि आप कुछ इम्प्रूव कीजिए, अपने आप का आंकलन कीजिए और फिर आगे बढ़ें आप।
हम्म।
तो एक ये चीज़ थी कि प्रीलिम्स मेरा फिर क्रैक हुआ। पर उसके बाद ऑब्स्टेकल की अगर बात करें तो मेंटल ब्रेकडाउन में मुझे कोरोना वायरस हो गया, जो सेकेंड वेव आई थी, और वो थोड़ा सीवियर हो गया था मुझे कि मतलब मुझे 2 मंथ्स करीब तक चला था और 3 मंथ्स मुझे रिकवर करने में लग गए थे। अब मेरा प्रीलिम्स भी क्लियर हुआ था, तो मेंस की बात आई एमपी की। मेंस में मैंने टेस्ट सीरीज alec की ली जिनने मुझे बहुत हेल्प किया, पर अनफॉर्चुनेटली वो भी मेरा 15 मार्क्स से मैं मेंस क्वालिफाई नहीं कर पाया था। तो तब मुझे एक और लर्निंग मिली थी कि अपनी हेल्थ का साथ साथ में ध्यान रखते हुए चलना है। आपको एलर्जीज भी होंगी, बाकी चीज़ें भी होंगी, तो आपको प्रिपेयर्ड रहना है हर चीज़ के लिए कि हो सकता है अगर हो जाए।
हम्म।
आप इसलिए अपना खान पान अपना आप सही रखें, आप एक्सरसाइज कीजिए, ये सारी चीज़ें साथ साथ में चलती हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि आप एक ही साथ बैठ के पढ़ लें, आपको सारी चीज़ें मैनेज करनी पड़ेंगी, अपना टाइम मैनेज करना पड़ेगा कि आप किस चीज़ को कितना टाइम दे रहे हैं। तो एक ये चीज़ इस अटेम्प्ट से मेरे निकल के आती है। फिर जब रिजल्ट आता है तो एक शॉर्टकमिंग ये भी रहती है कि हम सामने इंस्टीट्यूशन को ब्लेम करने लग जाते हैं कि उसने कि हो सकता है चेकर्स सही नहीं हो, इवेलुएटर्स सही नहीं हो, हो सकता है कि मेरी कॉपी किसी ऐसे व्यक्ति ने चेक करी जो खुद काबिल नहीं हो।
इवैल्यूएटर्स।
कुछ लोग ऐसा सोचने लगते हैं, जो कि सेम फीलिंग मुझे भी ऐसा लगा था जब मेरा मेंस क्लियर नहीं हुआ था। जब बाद में मैंने आरटीआई से कॉपीज मंगवाई, खुद की मैंने कॉपीज देखी, दूसरों की देखी, तब मुझे ये चीज़ समझ में आई कि शॉर्टकमिंग्स हम में ही है। जो इवैल्यूएटर्स हैं वो तो मतलब प्रॉपर मंझे हुए कलाकार हैं, मतलब कि एकदम एबल इंसान है, तभी ऑनरेबल हाई कोर्ट ने उन्हें अपॉइंट किया है वो चेक करने के लिए। तो जब मैंने अपनी कॉपी देखी तब मुझे समझ में आया कि ये सारी चीज़ें बेसलेस हैं, मतलब ये सारी चीज़ें रूमर्स रहते हैं कि ऐसा हुआ है, पार्शियलिटी हुई है। बाकी सारी चीज़ें आप ही पे डिपेंड करती हैं कि आप कैसे किसी भी सिचुएशन पे रिएक्ट करते हैं। पूरा आपका फोकस, आपकी डेवलपमेंट आपके रिएक्शन पे बेस्ड है। जैसे कुछ लोग रिजल्ट को लेके वो हो जाते हैं कि ये चीज़ सही नहीं हुई, मेरे को बनना था, कुछ ऐसे व्यक्ति बन गए जो नहीं बनने चाहिए थे। तो मैं इस चीज़ पे ये मेरा ये ओपिनियन है कि आप अपने आप का आंकलन कीजिए और उस पे वर्क कीजिए, रादर देन थिंकिंग कि सामने वाला क्या कर रहा है, क्योंकि मेन चीज़ आप ही हैं, क्योंकि आपका सिलेक्शन आपको चाहिए, दूसरे का सिलेक्शन आप दूसरे के बारे में सोच के उसका सिलेक्शन हो जाएगा पर आपका नहीं हो पाएगा अगर आप खुद पे फोकस नहीं करेंगे तो। जी।
तो बहुत सी बातें निकल के आई जो अपनी जर्नी थी, जो ऑब्स्टिकल्स थे, जो शेयर किए पुष्पेंद्र ने, उसमें सबसे बड़ी बात ये निकल के आई कि आप किसी जो आपके कंट्रोल में नहीं है ना, जैसे एक बहुत बड़ी बात आती है कि कंट्रोल the controllables, जिस बात को आप कंट्रोल कर सकते हैं आप उसी को कंट्रोल करें। अब मान के चलो कि आप कब सोना है, आपको कब जगना है, इस बात को आप कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन आपका स्वास्थ्य, आपकी जो हेल्थ है वो किस हद तक ठीक रहेगी, इस बात की आप कोई भी इंसान गारंटी नहीं दे सकता। अब कोविड, अब कौन चाहता था कि भाई हम किसी को कोविड हो जाए, लेकिन हुआ है ना। अब उसके कई बार हम भी कारण रहते हैं कि हम अपनी हेल्थ और जो हमारी जो लाइफ है, जो हमारी वर्किंग है, है ना, एकेडमिक्स है और अपनी हेल्थ है, उसको बैलेंस नहीं करते, तो वो हमारी तरफ से तो वो हमारे कंट्रोल में है, लेकिन उसके बावजूद कुछ हो जाए तो वो फिर कंट्रोल में नहीं है।
जी।
तो उसके लिए अपने को प्रिपेयर रहना है। मतलब ये नहीं है कि प्रिपरेशन ऐसा नहीं होगी कि टेबल कुर्सी पे बैठ के सिर्फ पढ़ रहे हैं और वो प्रिपरेशन का नाम नहीं है। जो आपकी लाइफ में जो समस्याएं आएंगी, जो प्रॉब्लम्स होंगी आपकी हेल्थ से रिलेटेड, फैमिली में कोई इशू हो गया, कोई भी मेंटल स्टेट आपकी खराब हो गई, वो सब भी प्रिपरेशन का पार्ट है।
पार्ट है।
आप उसको मान के चलिए, मतलब आप ये मत सोचिए कि इसका तो ऐसे सिलेक्शन हो गया, तो वही वाली बात आ जाती है कि कांटों भरा बिस्तर भी देखिए उस इंसान का, है ना। और अगर आपको किसी का कांटों भरा बिस्तर नहीं दिख रहा है तो आप उसको देख के ये मत सोचिए कि यार इसका तो सब कुछ अच्छा चल रहा है, मेरे साथ ही क्यों हो रहा है ऐसा सब कुछ, है ना। तो आप कहीं ना कहीं अगर किसी को देखेंगे ना आप प्रिपरेशन को, तो आपको आपसे भी बुरी स्थिति में कोई ना कोई इंसान मिल जाएगा, तो आप उसको देख के मोटिवेट हुई हो, क्योंकि आप किसी की प्रोग्रेस को कंट्रोल नहीं कर सकते, आप सिर्फ अपने डेवलपमेंट को, अपने डिसिप्लिन को ही कंट्रोल कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। इसमें मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि मेरे ब्रदर इन लॉ बोलते थे, जैसे मुझे एलर्जीज हुई आरजेएस मेंस के टाइम पे, तो मैं ऐसा सोच रहा था कि यार ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, क्योंकि वो स्टार्टिंग पीरियड था मेरा।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसमें मेरे ब्रदर इन लॉ ने मुझे बोला था कि आपके जितने आपको लग रहा है कि ऑब्स्टेकल्स आ रहे हैं, वो एज अ स्टेपिंग स्टोन है, मतलब कि वो परीक्षा ले रहे हैं ऊपर वाला आपकी, कि आप इसे कैसे और अच्छे से टैकल करके आप आगे बढ़ सकते हैं। ये मेनली आपका ओवरऑल डेवलपमेंट हो रहा है इन सारी चीज़ों से, जितने भी ऑब्स्टेकल आ रहे हैं, तो आप ये पूरा आपके रिएक्शन पे डिपेंड करता है कि आप कैसे हर अपने ऑब्स्टेकल को रिएक्ट कर रहे हैं आप। जी।
अब इसमें एक बात जो सामने आई है वो आई है कि आपने सिर्फ मध्य प्रदेश जुडिशरी को फोकस नहीं किया, उसके बाद भी जो राजस्थान judicial services का आपने अटेम्प्ट दिया, उस छत्तीसगढ़ का भी दिया।
जी। जी। जी।
तो इसमें एक रहता है कि जो जैसे आप किसी पर्टिकुलर स्टेट के डोमिसाइल हो, जो भी एस्पिरेंट रहते हैं, तो उनकी वो स्टेट उनकी प्रायोरिटी पर रहता है उसका जो एग्जाम रहता है।
बिल्कुल।
तो इसमें ये होता है कि वो फिर बाकी जुडिशरी को ऑप्ट ही नहीं करते, उसके उसका एग्जाम उनको लगता है कि वेस्टेज ऑफ टाइम है, और इससे तो अच्छा है कि हम जो हमारा डोमिसाइल स्टेट हम उसकी उसी की प्रिपरेशन करें।
जी। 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 जी।
तो इसके बारे में आपको ओपिनियन, क्या ओपिनियन है, आपको क्या लगता है कि वो प्रिपरेशन करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए?
जी। जी। मेरे हिसाब से मेरा ओपिनियन इस मैटर पे यह है कि प्रिपरेशन जो आपके सामने एग्जाम आए आपको उसकी करनी चाहिए। आपका मेन एम जज बनना है, ये नहीं है कि मुझे मध्य प्रदेश का ही जज बनना है, आप मुझे राजस्थान का ही बनना है। मेन एम मतलब मेरा पर्सनल ओपिनियन ये था कि मुझे जुडिशरी को सर्व करना है।
हम्म।
अब वो जौन सी जुडिशरी मुझे सिलेक्ट करे मैं उधर जाना चाहूँगा, पर क्योंकि मेरे फादर मदर पूरी फैमिली रिसाइड एमपी में करती है तो मेरी प्रायोरिटी एमपी थी। पर ये नहीं था कि मैं इस स्टेट का एग्ज़ाम नहीं दूंगा, मैं सिर्फ एमपी पे ही फोकस करूंगा, क्योंकि judicial services एग्जामिनेशन की बहुत अनसर्टेनिटी रहती है कि कब होगा एग्ज़ाम।
हम्म। हम्म।
अब आप उसका वेट तो नहीं करते रहोगे, आपके सामने जो अपॉर्चुनिटी आएगी, हो सकता है आपका हरियाणा में लिखा हो होना, हो सकता है आपका दिल्ली में लिखा हो।
हम्म। हम्म।
अब जैसे इसका मैं एक एग्जांपल दूंगा कि मैंने हरियाणा के लिए भरा था। तो जब मैं हरियाणा का पेपर देने गया, मेरा प्रीलिम्स क्लियर हो गया, तब मुझे बहुत इजीली, मतलब मुझे पेपर सही मेरे हिसाब से आ गया था।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने पेपर दिया, अब क्लियर हुआ तो मैं उसकी प्रिपरेशन में जब जुटा तो मुझे ये चीज़ रियलाइज हुई कि जो वहाँ के एक्स्ट्रा एक्ट्स हैं, एमपी में तो 12 एक्ट्स आते हैं, 10 बेसिक सारे जो हर स्टेट में आते हैं, 2 अकोमोडेशन और एक एलआरसी। पर बाकी जो एक्ट्स हैं जैसे एक्साइज एक्ट हो गया, रजिस्ट्रेशन एक्ट हो गया, जिनकी नॉलेज बहुत ज़रूरी है, तो वो आप कैसे पढ़ोगे? वो आप इस पे थोड़ी छोड़ सकते हो कि आपको अकेडमी पढ़ाएगी। जितने भी एक अलग एक्ट्स हैं आपको खुद ही पढ़ने हैं। अकेडमी तो अपना काम करेगी, आपको एकदम काबिल जज बनाएगी, पर आप उसका वेट क्यों कर रहे हो? आप अभी से तैयारी करते चलो। दिल्ली का आया पेपर तो मैंने दिल्ली के लिए पॉक्सो पढ़ा, राजस्थान का अभी पेपर आया था तो मैंने राजस्थान के लिए पॉक्सो पढ़ा। तो अगर मैं एमपी का वेट करता, सिर्फ एमपी ही भरता, तो मैं पॉक्सो नहीं पढ़ पाता। तो अगर साइड बाय साइड जैसे मैं लिटिगेशन भी चालू करूं तो ये सारे एक्ट्स मुझे हेल्प करेंगे। तो मैं ये रिकमेंड करूंगा सबको कि आप हर ऐसा एग्जाम दें जिसकी आपके सामने वैकेंसी आई हुई है। बस खुद को ओवरबर्डन नहीं कर दे, पर अगर आपको लगता है कि ये एबल अपॉर्चुनिटी है, कि आप एबल हो उस चीज़ के, तो आप बिल्कुल आगे बढ़ो, भले कितना भी आपको माउंटेन खोदना पड़े।
तो कहीं ना कहीं वो आप डिफरेंट स्टेट्स की जुडिशरी एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हो तो आपकी जो आपका प्रायोरिटी पे जो स्टेट का एग्जाम है उसको कहीं ना कहीं वो बेहतर बनाता है उसकी प्रिपरेशन को।
जी, बेहतर बनाता है बिल्कुल।
उसमें आपको ये नहीं होगा कि आपको कहीं ना कहीं उससे कोई भी डिमेरिट्स होंगे, उसको कुछ नुकसान होगा आपको, वैसा नहीं होगा।
जी जी
तो ये था कि ये सारे ऑब्स्टिकल थे, उसके साथ अपनी प्रिपरेशन आपने जारी रखी। अब इसमें बात आती है कि आपने जैसे जो होता नहीं है कि सोर्सेस बहुत हैं आजकल हमारे पास, इंफॉर्मेशन बहुत सारी है ना।
जी जी
आप कोई भी यूट्यूब चैनल देखेंगे तो आपको वहाँ डिफरेंट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, इस सब्जेक्ट को आप ऐसे पढ़ें, इसको ऐसे पढ़ें, इसकी तैयारी ऐसे करें।
जी
तो आपने उस बात को अपने लिए कैसे शॉर्टलिस्ट किया, आपने कैसे फिल्टर किया और आपने देखा कि ये मुझे पर्टिकुलर सोर्सेस हैं जो मुझे बार बार इन्हीं सोर्सेस का रिवीजन करना है, मुझे डिफरेंट सोर्सेस के पीछे नहीं भागना है।
जी जी।
तो इस कंक्लूजन पर आप कैसे पहुंचे?
जो मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था उसमें जैसे कि लोगों से सुनने में आता है कि एमपी के लिए आप सिर्फ बेयर एक्ट्स पढ़िए, तो मैंने वो ट्राई किया था।
हम्म हम्म
पर जैसा कि मुझे धीरे से खुद से पर्सनली समझ में आया कि bare acts are not sufficient for MP, मुझे अंदर से भी जानना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म।
तो मैंने कमेंट्रीज अपनाई, बुक्स पढ़ी मैंने।
बुक्स पढ़ी आप?
तो अब कौन सी बुक आपको सूट करती है ये आप तभी समझ सकते हो जब आप वो चीज़ पढ़ो।
हम्म
जैसे एविडेंस के लिए मुनीर एक बुक आती है, मुनीर सर की, एक बटुकलाल आती है, तो एक टीपीए के लिए मुल्ला आती है, एक जीपी त्रिपाठी सर की आती है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये सारी चीज़ें आप तभी आंकलन कर, तभी आप डिसाइड कर सकते हो जब आप उस चीज़ को पढ़ो और आप समझो। तो मैंने अपना जो सोर्सेस थे वो जब 2 साल वैकेंसी नहीं आई थी तब मैंने इस चीज़ को अपना अपने सोर्सेस कन्फाइन किए थे कि मुझे इस बुक से ज़्यादा अच्छा समझ में आ रहा है और इसमें मटेरियल मुझे बहुत अच्छा लगा जो मुझे सूट कर रहा है, कि मुझे याद भी हो रहा है, समझ में भी आ रहा है, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से रहा। तो धीरे धीरे मैं उससे नोट्स भी बनाता गया और अपने सोर्सेज भी लिमिट करता गया। जी। बाकी पढ़ा मैंने बहुत सारे सोर्सेज से शुरू में, धीरे धीरे मुझे समझ में आया कि इधर से ये मटेरियल, किसी भी एक बुक को रेफर करना शुरू से मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। मैं ये करूंगा कि आप मटेरियल किसी का किसी में अच्छा है, किसी का किसी में ज़्यादा अच्छा है, तो आप हर जगह से आप एक जगह लेके आइए, खुद के नोट्स बनाइए और आगे पढ़िए।
तो कहीं ना कहीं इस बात से जो बात सामने आ रही है वो ये है कि जो बेयर एक्ट्स हैं वो आपका बेसिस है, लेकिन आप सिर्फ बेसिस से आपका काम नहीं होने वाला है ना।
जी।
आप बेसिस है, आप उसको बेसिक्स को अपना स्ट्रॉन्ग करिए बेयर एक्ट से, उसके बाद डिफरेंट जो कमेंट्रीज हैं उसको आप पढ़िए, उसके बाद ये देखिए कि आपके लिए बेहतर कौन सी कमेंट्री है, और अपने आपके पास अगर समय है, क्योंकि ये समय की बात है कि आपके पास कितना समय है, उसके हिसाब से आप खुद के नोट्स बनाइए या फिर किसी इंस्टीट्यूशंस के नोट्स की हेल्प आप ले सकते हैं कहीं ना कहीं, तो ये आप पे डिपेंड करता है।
इंस्टीट्यूशन के भी, बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन इस बात को चैनलाइज करना बहुत जरूरी है कि आपको जो नोट्स है, फाइनल जो आपके नोट्स हैं वो आप कौन से नोट्स हैं जो रेफर करोगे बिफोर the final examination, ये बात बहुत जरूरी है।
बिल्कुल।
और इसको आप पहले से अगर इस बात के लिए आप प्रिपेयर रहेंगे तो आपकी प्रिपरेशन एक बेहतर तरीके से होगी। तो जैसा कि आपने अपने जो सोर्सेज से उसको आपने समझ लिया कि ये पर्टिकुलर सोर्सेज से मुझे फॉलो करनी है, और आपने जो प्रीलिम्स के जैसे डिफरेंट आपने एग्जाम दिए, मध्य प्रदेश का भी दिए, राजस्थान, दिल्ली, हरियाणा, तो अब जैसे मध्य प्रदेश, क्योंकि अभी जो आपका फाइनल सिलेक्शन हुआ मध्य प्रदेश judicial services में हुआ है, तो इसकी कहीं ना कहीं जो एमपी की जो आपने प्रिपरेशन की, अगर हम उसकी बात करें तो प्रीलिम्स की प्रिपरेशन से स्टार्ट करते हैं, है ना।
जी। जी।
तो प्रीलिम्स का जैसा कि जो उसका स्ट्रक्चर है वो यही है कि 150 मार्क्स का पूरा पेपर आता है, 110 मार्क्स का उसका लॉ के सब्जेक्ट्स रहते हैं, और 40 मार्क्स का जो रहता है वो जीके, 20 मार्क्स का जीके, 10 मार्क्स का कंप्यूटर एंड 10 मार्क्स का इंग्लिश, है ना।
जी। इंग्लिश।
ये पूरा स्ट्रक्चर है। तो 110 मार्क्स का एक स्ट्रक्चर और 40 मार्क्स का एक सेपरेट स्ट्रक्चर है।
जी।
तो आप लॉ के बारे में बताएं कि आपने लॉ की प्रिपरेशन कैसे की, एमसीक्यूज लगाने चाहिए, उसका क्या सिग्निफिकेंस होता है, कौन सी बुक्स हैं जो फॉलो करनी चाहिए, उसके बारे में बताएं।
सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि जैसे प्रीलिम्स आता है तो आपकी एक स्ट्रैटेजी पहले से रेडी रहनी चाहिए। हालांकि स्ट्रैटेजीज बदलती रहती हैं टाइम टू टाइम, जो वर्क कर जाए वो आपको बेनिफिट कर जाती है बाद में। पर पहले मेरी क्या स्ट्रैटेजी रही है प्रीलिम्स को लेके, वो ये रही थी कि पहले मैं सब्जेक्ट्स कंप्लीट करूं, फिर उसके ओटीज लगाते चलूं। पर ये चीज़ मुझे फर्स्ट सेकंड अटेम्प्ट में थोड़ी सही नहीं लगी थी। जैसे कि मैं यूनिवर्सल एक बुक आती है जिसमें मटेरियल प्लस एमसीक्यूज रहते हैं सब्जेक्ट वाइज, तो मैं पहले वो करता था। तो उससे क्या हो रहा था कि वो पूरे लाइन वाइज रहते हैं सारे एक सब्जेक्ट के। तो मुझे बाद में ये चीज़ रिकमेंड करी मेरे ब्रदर इन लॉ ने कि आप as a paper full on करो, मतलब कि पूरा पेपर सारे सब्जेक्ट्स का आप करो, भले ही आपके कंप्लीट हुए हों या ना हुए हों। उससे ये रहता है कि आप जो सब्जेक्ट्स आप नहीं पढ़ रहे वो भी धीरे धीरे at the back of the mind चलते जा रहे हैं कि ये प्रोविजन इसमें दिया था। तो मैंने सिंगल्स पब्लिकेशन की प्रीवियस ईयर पेपर जिसमें अराउंड 140 150 पेपर्स दिए हैं हर स्टेट के, वो लगाना चालू किए। तो जैसे ही मैंने पहले सब्जेक्ट्स को डेज में डिवाइड कर दिया कि सीपीसी मैं 4 डेज में करूँगा, सीआरपीसी 4 डेज में, कॉन्ट्रैक्ट 3 डेज में, टीपीए 2 डेज में। तो मैंने ऐसे डिवीजन कर लिया था। जैसे ही वैकेंसी आई मैंने ये सोच लिया था कि मेरा at least 4 to 5 times revision हो जाना चाहिए प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन तक। तो जब पहला रिवीजन हुआ, हो सकता है डेज एक्सटेंड हो जाते हैं एक दो, पर आप उसको दूसरे जैसे माइनर एक्ट्स होते हैं आप उनमें कवर कर लो। मेरी ये अप्रोच रही है कि मैं एक सब्जेक्ट ही एट अ टाइम करूं। मतलब मेरा ऐसा नहीं था कि मैं मेजर सुबह कर लूं। कुछ लोग ऐसा ऑप्ट करते हैं कि शाम को मल्टीपल सब्जेक्ट थ्योरी, तो वो चीज़ नहीं करी मैंने क्योंकि मुझे वो चीज़ सूट नहीं करती थी।
मल्टीपल सब्जेक्ट्स करते हैं।
मैंने ये चीज़ अपना के देखी थी पर सूट मुझे सिंगल सब्जेक्ट किया कि मैं एक सब्जेक्ट को पहले 3 दिन निपटाऊं, फिर दूसरा सब्जेक्ट मैं बाकी 3 दिन या जितना भी मैंने जो स्लॉट बना के रखा है वो करूँ। बाकी साइड बाय साइड मैं जो 40 मार्क्स है उसे हर डे हर दिन कर रहा था मैं, कि जैसे जीके के लिए मैंने लूसेंट करी, लूसेंट से हिस्ट्री, जितने भी सब्जेक्ट जितने भी उसके डिविजन्स हैं वो सारे करे, मिसलेनियस, करंट अफेयर्स के लिए मैंने यूट्यूब को बहुत रेफर किया, और ऐप्स आती हैं डिफरेंट करंट अफेयर्स की जिसमें क्विजेस भी होते हैं अंदर। बाकी इंग्लिश के लिए मैंने एक बुक आती है वर्ड पावर मेड इजी, तो वो मैंने पढ़ी, वो मुझे बहुत हेल्प हुई। कंप्यूटर के लिए एक लूसेंट अलग आती है, वो भी मैंने रेफर करी। तो ये मेरे सोर्सेस थे। प्लस स्ट्रैटेजी की बात की, मैंने ऐसा अपना डे का डिवीजन रख रखा था प्रीलिम्स के समय कि मैं सुबह जल्दी उठूं, फिर कुछ मेडिटेशन या कुछ करूं, फिर उसके बाद मैं एक मेजर सब्जेक्ट ले लूं कि क्योंकि उस समय आपका माइंड बहुत फ्रेश रहता है। तो एक सब्जेक्ट का स्लॉट हुआ, फिर जो दोपहर का समय रहता है वो थोड़ा स्लीपी टाइप का रहता है कि आपको नींद सी आती है हल्की सी, तो उसमें मैंने इंग्लिश या जीके या जो भी, जैसे जीके में भी मैं बहुत स्पोर्ट्स के प्रति बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहता हूँ, तो स्पोर्ट्स वाला जीके देख लिया या कुछ इस टाइप की चीज़ देख ली जो इंटरेस्ट की है।
फिर उसके बाद एक मेजर स्लॉट हो गया, फिर आपने कंप्यूटर देख लिया शाम के समय, तो ले दे के आपने अपना पूरा दिन यूटिलाइज कर लिया हर चीज़ को समय दे के। क्योंकि जो 40 मार्क्स हैं वो एक बहुत मेजर रोल प्ले करते हैं प्रीलिम्स में, कि लॉ तो सब लोग ही पढ़ रहे हैं, पर जो 40 मार्क्स के लिए पढ़ता है वो क्रैक कर लेता है मेनली। अब एक और स्ट्रैटेजी आती है कि मेरा हमेशा से एम ये रहा था कि प्रीलिम्स में मेरे 130 प्लस ही आने हैं, मेरा ये एम था, तो मैं उस हिसाब से ही पढ़ता था। तो जो लास्ट प्रीलिम्स था जिसमें मेरा अभी सिलेक्शन हुआ है इस वैकेंसी में, तो उसमें मेरे 130 प्लस थे। जो उससे पहले वैकेंसी आई थी उसमें प्रीलिम्स बहुत टफ आया था, तो जनरल का कट ऑफ गया था 115। उसमें भी मैंने एम यही किया था कि मेरे 130 प्लस आए, तो उसमें मेरे 129 आए थे। तो ये है कि डिफिकल्टी लेवल आपके मार्क्स डिसाइड नहीं करता, आपकी प्रिपरेशन डिसाइड करती है। तो आप अपनी प्रिपरेशन हमेशा आप ये एम करें कि 130 प्लस ही आपको स्कोर करना है, कुछ भी हो जाए। तो ये मेरी प्रीलिम्स के लिए प्रिपरेशन थी। बाकी मैंने alec की प्री मॉक टेस्ट ले रखी थी, तो मुझे वो उसका भी सहारा था। जी।
तो इसका वही है कि जो आपका 110 मार्क्स का था उसको आपने इस तरह किया कि आपने प्रॉपर जो आपका बेयर एक्ट था और जो एमसीक्यूज थे उसका एक प्रॉपर बैलेंस बना के रखा,
Bare act plus commentaries.
Bare act plus commentaries और फिर उसका एमसीक्यूज के थ्रू उसका रिवीजन, ना।
जी
तो कहीं ना कहीं इससे जो बात सामने निकल के आती है वो ये आती है कि आपको कुछ आप एक ये फॉर्मूला नहीं लेके चल सकते कि आपने सिर्फ एमसीक्यूज ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यूज लगा लिए और आपने बेयर एक्ट नहीं पढ़ा, या आपने सिर्फ बेयर एक्ट पढ़ा और आपने एमसीक्यूज बहुत कम लगाए, है ना, आपने कमेंट्री नहीं देखी।
जी
तो कहीं ना कहीं आपको जैसे केस लॉस होते हैं, डिफरेंट लीगल मैक्सिम्स होती हैं, प्रिंसिपल्स होते हैं, डॉक्ट्रिन्स होती हैं, तो वो कहीं ना कहीं आपको कमेंट्री से पता चलती है। कमेंट्री यानी कि बुक किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर। तो इन सब का जो एक कॉम्बिनेशन होता है वो आपको एक बेहतर रिजल्ट देता है, है ना, कि आप बेयर एक्ट भी साथ लेके चलें, जहां कमेंट्री की रिक्वायरमेंट है वो भी आप साथ देखें और एमसीक्यूज की भी आप साथ में लगा के चलें।
जी
तो ये होगी 110 मार्क्स की।
बिल्कुल।
40 मार्क्स के लिए आप डिफरेंट सोर्सेज पे डिपेंड हो सकते हैं, है ना, रेफर कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आपकी उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर कमांड कैसी है।
जी,
अब जैसे कि अगर किसी पर्सन की जीके अच्छी है तो फिर जीके को वो कम टाइम में भी कर सकता है, प्रिपेयर कर सकता है और उसके सोर्सेज डिफरेंट रहेंगे।
कर सकता है। बिल्कुल
जी कंप्यूटर किसी का बेहतर है उसको कम टाइम में डिफरेंट सोर्सेज से कर सकता है वो, और same thing apply on the English. तो ये जो 40 मार्क्स का है वो कहीं ना कहीं आपकी जो प्रीवियस नॉलेज है, है ना, लाइफ में जो भी आपका किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के प्रति जो रुझान है वो भी उस पर भी निर्भर करता है कि आप अपनी स्ट्रेटजी कैसी रखें।
बिल्कुल।
तो जैसा कि इंग्लिश के लिए आपने जो word power made easy book आती है उसके लिए वोकैब के लिए आपने इस्तेमाल की, उसके अलावा जीके के लिए आपने ल्यूसेंट मत
लूसेंट यूज़ करी और एमपी स्टैटिक के लिए मैंने पुणेकर यूज़ करी।
पुणेकर बुक आती है जो एमपी स्टैटिक जीके के।
एमपी स्टैटिक होता है उस।
हाँ।
जी, और बाकी मैंने न्यूज़पेपर पढ़ा। न्यूज़पेपर में एक्चुअली इसमें एक ये चीज़ आ जाती है कि मैं न्यूज़पेपर इतना रेगुलर नहीं पढ़ पाता था।
हम्म। हम्म।
तो एमपी के संदर्भ में अगर देखो तो न्यूज़पेपर का एकदम से इतना रोल नहीं है जितना बाकी स्टेट्स के लिए है प्रीलिम्स के हिसाब से।
हम्म। हम्म।
करंट अफेयर्स आपको करंट अफेयर्स के ऐप्स में, डिफरेंट यूट्यूब वीडियोस में भी आप पता लगा सकते हैं।
तो कहीं ना कहीं थोड़ी स्मार्ट स्ट्रेटजी होनी चाहिए ये as far as this 40 marks section is concerned, है ना। तो आपको कहीं ना कहीं वो प्रॉपर स्ट्रेटजी उसकी बनानी चाहिए कि आपको कौन से सोर्सेस रेफर जो आपके लिए बेहतर सोर्सेस रहें, आप अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस के हिसाब से वो चूज करें, है ना।
इसमें मैं एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि एक नोशन बन जाता है, जैसे इंग्लिश 10 मार्क्स का आता है, तो हिंदी मीडियम स्टूडेंट जो हिंदी मीडियम में प्रिपरेशन कर रहे हैं उनका ये रहता है कि हम 140 मार्क्स में से देखेंगे अपने।
हाँ।
वो हाँ, वो लोग 10 मार्क्स काउंट ही नहीं करते।
10 मार्क्स के तो हम मान के नहीं चल रहे। हम्म।
मतलब मैं जनरलाइज नहीं कर रहा हूँ ये, मैंने ऐसे अपने कुछ ऑब्जर्व किया है लोगों में।
हम्म। हाँ, बट ऐसा ऑब्जर्व किया आपने। हम्म।
तो मैं उन लोगों को ये रिकमेंड करना चाहूँगा कि आप अगर पहले से ही 140 लेके चल रहे हैं तो आप 10 मार्क्स से तो आउट ही हैं ऑलरेडी।
हम्म।
आपका पेपर, सबका पेपर सेम ही आना है। तो आपको, अगर आपको लगता है कि आप प्रिपेयर नहीं कर पाते तो आपको और उस पर अपनी मेहनत करनी चाहिए कि जिसमें आप लैक कर रहे हैं। क्योंकि मान लीजिए आपके पास कोई इंग्लिश की, आप जज बन गए, आपके पास कोई इंग्लिश की प्लेंट लेके आ गया तो आप उसे वापस थोड़ी लौटा देंगे।
हम्म।
आपको तो अपनी पर्सनालिटी बनानी है उस हिसाब से कि मान लीजिए आपके इंटरव्यू में उनने इंग्लिश में क्वेश्चन किया, आप बोल सकते हैं कि आप हिंदी मीडियम में ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, पर वो एक इम्प्रेशन वैसा नहीं छोड़ते।
हम्म। हम्म।
तो ओवरऑल पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए आपको, देखिए ये एग्ज़ाम आपको अपनी पर्सनालिटी बनाने के लिए करना है, आपको ओवरऑल डेवलपमेंट करना है खुद का।
अपने
तो मैं ये रिकमेंड करूंगा कि आप इंग्लिश पे भी उतना ही फोकस रखें जितना आप हिंदी और बाकी सब्जेक्ट्स में रख रहे हैं।
तो आप उसको अपने आप को रेस्ट्रिक्ट ना करें कि इस पर्टिकुलर, है ना, कि मुझे अगर मैं हिंदी मीडियम से हूँ तो इंग्लिश पढ़ने में मुझे परहेज है, मैं पढ़ूंगा ही नहीं, या फिर मैं इंग्लिश मीडियम से हूँ तो मुझे हिंदी पढ़ने में परहेज है, मैं पढ़ूंगा ही नहीं।
रिस्ट्रिक्ट ना करें। जी। जी।
आप इस तरह का अगर आप अपनी सोच लेके चल रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपके लिए कल को ये बहुत नुकसानदायक हो सकती है। जब आप इवन आफ्टर फाइनल सिलेक्शन आपके प्रोफेशन में जाएंगे तो उसके लिए आपके लिए ये काफी नुकसानदायक साबित हो सकती है। तो ये थी प्रीलिम्स की बात। तो प्रीलिम्स में कभी आपको ऐसा लगा कि आपकी जो स्ट्रेटजी है वो ठीक नहीं जा रही और आपने अपनी उस स्ट्रेटजी को बदला हो?
जी, स्ट्रैटेजीज मेरी डिफरेंट टाइम्स में बदलती रही हैं, क्योंकि 4 अटेम्प्ट थे तो अलग अलग अटेम्प्ट्स के अलग अलग स्ट्रैटेजीज थी, क्योंकि एक स्ट्रैटेजी पे ही अगर मैं स्टिक करता तो वो चीज़ मुझे फ्रूटफुल नहीं होती।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जैसे सेकंड अटेम्प्ट के बाद मेरे सारे प्रीलिम्स क्लियर होने लगे थे, आरजेएस का भी क्लियर हुआ था, एमपी का 19 फेज 2 वाला भी क्लियर हुआ था।
हम्म। हम्म
तो मुझे एक पैटर्न समझ में आ गया था कि ये पैटर्न अच्छा है जो मैंने अभी आप लोगों को रिकमेंड किया है।
हम्म
बाकी जो पहले मेरी क्लियर नहीं हुए थे उसमें ये था कि मैं बेयर एक्ट पे ज़्यादा फोकस करता था, मुझे क्लैरिटी नहीं थी सेक्शंस की कि कौन सा सेक्शन क्या एक्चुअल में कहना चाह रहा है, क्या रीसेंट जजमेंट्स आए हैं सुप्रीम कोर्ट के।
हम्म हम्म।
तो ये सारी चीज़ें मैंने रेफर करी थी उस समय। तो डिफरेंट स्ट्रैटेजीज आपको बनानी पड़ेंगी टाइम टू टाइम, क्योंकि आपको खुद नहीं पता है जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो कि कौन सी स्ट्रैटेजी आपके लिए वर्क करेगी। जी
तो वो पर इसी के दौरान एक सवाल आता है कि वो एक जो कहीं ना कहीं एक अप्रोच रहती है या फिर एक सोच रहती है कि ये एक पर्टिकुलर टाइम है, इतने आप इतना टाइम तो आपको डेडिकेट करना है अपनी प्रिपरेशन में।
जी
तो ऐसा कोई आइडियल टाइम है? आपको ऐसा लगता है कि दिन में 10 आवर्स पढ़ना है, 14 आवर्स, 15 आवर्स, या फिर ये आपकी सरकमस्टेंसेस के हिसाब से है ना, आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के हिसाब से वेरी कर सकता है?
जी बिल्कुल। ये जो एक टाइम लोग रिकमेंड करते हैं कि मैं 18 आवर्स पढ़ा हूँ, तो वो थोड़ा सा मुझे डाइसी लगता है कि इतना कैसे पॉसिबल है।
हम्म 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 हम्म
पर हो सकता है कि उस इंडिविजुअल में इतना कैपेसिटी हो करने की।
हम्म हम्म हम्म
पर मैं खुद से ये रिकमेंड करता हूँ कि ये टाइम जो है वो इंडिविजुअल कैंडिडेट खुद डिसाइड करे कि उसका कितना सफिशिएंट है।
हम्म
हालांकि सफिशिएंट वो कभी होगा नहीं, क्योंकि आपका सिलेक्शन जब हो जाएगा तब आपको लगेगा कि आपने इतना पढ़ा है तो इतना सफिशिएंट है।
हम्म
पर जब आप प्रिपरेशन फेज में रहते हैं तो हर एक मोमेंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है।
हम्म
तो मेरे हिसाब से जब मैं पहले जो मेरा पहला फेज था कि मैंने जब अपने पूरे सारे सब्जेक्ट्स एक साथ पढ़े थे, तब मुझे ऐसा लगता था कि 10 to 12 hours मुझे देने चाहिए दिन के।
हम्म
अब वो भले ही आधा घंटा या एक घंटा उसमें इंग्लिश या कंप्यूटर या जीके के लिए हो या कुछ पार्ट उसका एमसीक्यूज के लिए हो, तो मैंने इस प्रकार से डिवाइड कर रखा था कि कुछ मुझे एकदम से बर्डन नहीं लगे।
हम्म
बाकी इसी फेज के दौरान मैं जब अपने लास्ट अटेम्प्ट में आया, तब मैं इलॉन मस्क का एक डायलॉग है कि अगर आप किसी चीज़ के लिए लगे हो तो आपको वीक में 70 to 80 hours उसे देने हैं। तो मैंने इस प्रिंसिपल को भी फॉलो किया था अपनी लास्ट इस प्रिपरेशन में कि मुझे, हालांकि 70 to 80 तो मैं मेरे हिसाब से पॉसिबल नहीं था, क्योंकि मैं एक एवरेज स्टूडेंट हूँ, मैं एकदम से इतना स्टूडियस नहीं हूँ कि मैं इतना पढ़ लूँ एक साथ।
हम्म
तो मैंने एक फिगर बना के रखा था कि मुझे 67 आवर्स वीक में निकालने हैं कैसे भी। हालांकि जब एग्जाम आया था उससे पहले जब तक वैकेंसी नहीं आई थी वो फॉलो नहीं हो पाता था, वो 60 तक जाता था। मैं नोट करता था प्रॉपर, हालांकि ये मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि नोट करना चाहिए आपको कि, पर मैं नोट करता था क्योंकि मुझे वो एक तरह अलग टाइप का सेटिस्फैक्शन देता था रात में कि मैंने इतना घंटा आज पढ़ लिया है, तो I am doing good.
हम्म।
तो क्योंकि एक मेजर भी चाहिए ना आपको, एक स्केल चाहिए कि आपका,
कम से कम इतना तो पढ़ना ही है।
हाँ मतलब सबको नहीं, पर क्योंकि मैं वो प्रिंसिपल फॉलो कर रहा था कि मुझे इतना आउटपुट देना है अपना, क्योंकि मैं दूसरी एक्टिविटीज में, जैसे मैं स्पोर्ट्स में भी थोड़ा एक्टिव रहता हूँ, तो मेरा रुझान उसमें ज़्यादा चले जाता है।
हम्म। हम्म।
मेरी हॉबीज़ भी हैं थोड़ी कि मैं गिटार प्ले भी करता हूँ, मैं साइकिलिंग भी करता हूँ, तो मैं उनमें ज़्यादा समय अपना व्यतीत ना कर दूँ कि मैं पढ़ाई नहीं कर पाऊँ, इसलिए मैंने ये फिगर थोड़ा सा लेके रखा था कि मैं इतना मुझे ये स्लॉट में करना है।
हम्म। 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 बना के रखा। हम्म।
तो मैंने ये सोच के रखा था कि 67 आवर्स अ वीक मुझे करने हैं।
हम्म।
तो ये मैंने मेंस में जब एग्जाम सर पे आ गया था तो ये मैंने मेरा पूरा फॉलो हुआ था।
अब एक बात आती है कि जो हमारी लास्ट मोमेंट की जो प्रिपरेशन कह सकती है, या कह सकते हैं 15 डेज की, 20 डेज की, 1 मंथ की, तो उसमें कहीं ना कहीं हमारी जो प्रिपरेशन होती है वो ह्यूमन साइकोलॉजी ऐसी होती है कि ऑटोमेटिकली स्पीड अप हो जाती है, एक्सेलरेट हो जाती है वो, है ना।
जी बिल्कुल।
आपके जो स्टडी आवर्स हैं वो अपने आप इंक्रीज हो जाते हैं।
बिल्कुल।
लेकिन जब आपको एक लंबी रेस तय करनी है, जैसे मान के चलो आज से आपने प्रिपरेशन स्टार्ट की है और अब आप एग्जाम के लिए एलिजिबल हो आज से 1 ईयर बाद, आफ्टर 1 ईयर या फिर 6 to 8 months बाद।
जी।
तो अब क्या है कि जब एग्जाम नजदीक है तो हमारी पढ़ाई, आप वो होता है ना, एग्जाम नजदीक होता है तो आप जंगल में बैठ के भी पढ़ सकते हो, उसमें उस तरह का आपका कहीं ना कहीं मेंटल स्टेट रहती है।
हाँ। जी जी बिल्कुल।
लेकिन आपको पता है कि अभी मंजिल बहुत दूर है, है ना।
हम्म।
उस समय हमें एक रीजनेबल अप्रोच जो लेके चले वो आपके हिसाब से क्या होनी चाहिए?
जी। इसमें मुझे अपने आखिरी अटेम्प्ट में ये चीज़ समझ में आई थी कि मुझे जो अप्रोच रखनी है वो तीनों पेपर को साथ में, तीनों स्टेजेस को साथ में लेके चलनी है, कि मैं प्रीलिम्स भी धीरे धीरे करते जाऊं, मेंस भी करूं, रोज राइटिंग करूं अपनी, प्लस इंटरव्यू में मैं बोल सकूं जो चीज़ मैं पढ़ रहा हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो ऐसा होता था कि मैं अपने ब्रदर इन लॉ और सिस्टर के साथ रहा हूँ अपने प्रिपरेशन के दौरान, तो वो लोग मुझसे कभी भी कुछ भी, जैसे आज पढ़ा तो बीच में से कुछ भी प्रोविजन कोई सा भी चलते फिरते पूछ लिया, तो उसमें अपन की क्लैरिटी समझ में आ जाती है कि अपन कितना अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे हैं।
हम्म। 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 पूछ ले। हम्म। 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 हम्म।
एक ये प्रिंसिपल होता है कि आप अगर कोई कॉन्सेप्ट पढ़े हो, वो अगर आप 6 साल के बच्चे को एक्सप्लेन कर सकते हो तो अगर उसे समझ में आ जाए तो आपके क्लैरिटी बहुत है आप में।
किसी को भी समझ जो जिस क्लैरिटी बहुत है।
तो वो चीज़ मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप उस हिसाब से पढ़ो कि आपके सामने कोई मैटर आ गया है तो आप उसका निवारण कैसे करोगे, आप उसका सॉल्यूशन कैसे दोगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरी अप्रोच ये रहती थी पढ़ते दौरान, क्योंकि सही बात है कि अगर आप यहाँ से अभी आप तो थियोरेटिकली पढ़ लो, पर आपको अगर प्रैक्टिकल एप्लीकेशन उसकी नहीं पता कि आप जज बन गए, आप सिलेक्ट हो गए, आपकी ज्वाइनिंग आ गई, तो आप वहाँ पे थियोरेटिकली आप नहीं कर सकते आगे फंक्शन, जब तक आपको प्रैक्टिकल एस्पेक्ट भी नहीं पता, आपको आप सॉल्यूशन ओरिएंटेड नहीं हो।
हम्म। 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 हम्म।
सिर्फ एग्जाम क्लियर करने से प्रॉब्लम ये हो सकती है कि आपको मतलब एग्जाम क्लियर करने पे ही आपका फोकस नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से।
तो कहीं ना कहीं अगर जो एक प्रिपरेशन रहती है जो हमें थोड़ा सा हमारा पता है कि हमें कि पीरियड बहुत है, अभी बहुत बहुत समय है जब तक हमें प्रिपरेशन करनी है, तो कहीं ना कहीं हम उसे एक थोड़ा बैलेंस रखें आपके हिसाब से कि एफिशिएंसी पे फोकस करें आप,
जी। हाँ, क्वालिटी पे फोकस करें, एफिशिएंसी पे प्लस, क्योंकि ये रेस बहुत लंबी है कि मैराथन ही है ये ले देके, तो इसमें अगर स्टार्टिंग अभी आपकी हुई नहीं है, आपको मैराथन दौड़ने से पहले भी आपको प्रिपरेशन करनी पड़ती है, तो ये उसी चीज़ के लिए है।
क्वालिटी पे फोकस करें। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
बाकी उस प्रिपरेशन में मैराथन दौड़ने के लिए ज़्यादा फिजिकल स्ट्रेंथ तो चाहिए ही, पर मेंटल स्ट्रेंथ आपको फिजिकल से डबल चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर लंबी रेस है तो आपको उस हिसाब से तैयारी भी वैसी रखनी है।
हम्म। हम्म।
बाकी इसमें मोटिवेशन बहुत रोल प्ले करता है कि आपका मोटिवेशन कैसा है, इंट्रिंसिक है कि एक्सटर्नल है।
हम्म। ये बहुत एक जरूरी बात है क्योंकि आप जैसे प्रिपरेशन कर रहे हो तो आवर्स आपको कितने आवर्स आपको डेडिकेट करने हैं, ये आपको खुद समझ आने लगता है एक वक्त के बाद में, है ना।
जी।
लेकिन आप वो कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो ये डिपेंड करता है आपका इनर मोटिवेशन कितना स्ट्रांग है, आपका वो जो ऑब्जेक्टिव है जो आप अचीव करना चाहते हैं उसके पीछे का जो उसके ग्राउंड्स हैं, उसका बेसिस है, वो कितना स्ट्रांग है, ये इस बात पर भी डिपेंड करता है कि आपकी प्रिपरेशन कैसे चलने वाली है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये थी। और एक बहुत अच्छी जो आपने बात करी वो ये थी कि आपने सिर्फ जब प्रीलिम्स आप प्रिपेयर कर रहे थे तो आपने बाकी जो दो स्टेजेस हैं आने वाली, मेंस और इंटरव्यू, उसका भी आपने कहीं ना कहीं आपने ख्याल रखा।
जी।
वो जब मतलब इससे एक जो एस्पिरेंट का कहीं ना कहीं एक सवाल रहता है कि पहले प्रीलिम्स की प्रिपरेशन करें, प्रीलिम्स क्लियर कर लें फिर मेंस की करें, है ना, या फिर प्रीलिम्स और मेंस की एक साथ करनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं आपने इस बात को अभी क्लियर किया है कि आप दोनों प्रिपरेशन एक साथ करके चलें, प्रीलिम्स की और मेंस की। बाकी अगर आपका प्रीलिम्स एग्जाम नजदीक है तो आप फिर थोड़ा सा उस हिसाब से अपनी प्रिपरेशन को
प्रीलिम्स ओरिएंटेड रख लें।
प्रीलिम्स ओरिएंटेड रख लें। तो ये थोड़ा स्ट्रेटजी जो एक बात करते हैं वो एक एक्सपीरियंस होता है कि जो आप आज जो आप देख पा रहे हैं, ये जो एक्सपीरियंस आपके सामने जो एक्सप्रेस है हो रहा है, वो सिर्फ एक दिन का दो दिन का नहीं है, वो कई सालों का है, है ना। तो कई साल प्रिपरेशन करने के बाद जो स्ट्रेटजी, एक स्ट्रेटजी बनाई, दूसरी बनाई, ये फेल हुई, इसके बाद तो ये इस सबके बाद जो आपके सामने जो बात आ रही है सबके बाद आ रही है। तो आप इस बात को थोड़ा गौर करें और इस बात पे आप जब भी प्रिपरेशन आपकी स्टार्ट करें या फिर आपने स्टार्ट कर दी है तो इन बातों को ध्यान रखें। तो कभी कभार क्या होता है कि एक जो मैं बहुत एक मुझे बात अच्छी लगती है जो चाणक्य जो थे उनकी बहुत अच्छी बात थी कि आप अपनी गलतियों से सिर्फ सीखने की कोशिश ना करें, दूसरों की गलतियों से सीखने की कोशिश करें, क्योंकि अपनी गलतियों से सीखते सीखते आपकी उम्र कम पड़ जाएगी, है ना। तो आप वही है कि आपके सामने जब एक्सपीरियंस जो है उस एक्सपीरियंस की आप वैल्यू करें और इस बात को जो इंट्रिकेसी छोटी छोटी बातें हैं ये मैटर करती हैं। देखो पढ़ना वो सब अपनी बात है, लेकिन जो प्रिपरेशन की जो बातें चल रही हैं ना कि ये पहले करें, डिमोटिवेट हो तो क्या करें, ऑब्स्टिकल्स आएंगे, ये सारी बातें जानना बहुत जरूरी है। क्योंकि सफर स्टार्ट जब होता है तो बड़े धूमधाम से होता है, लेकिन जब वो बीच में आके जब उसमें ऑब्स्टिकल्स आती हैं, परेशानियां आती हैं, तो वो फिर बहुत खराब लगने लगता है। तो वो सभी तभी सही चलेगा जब आप सारी बातों को बैलेंस करके चलेंगे और जो आपके सीनियर्स हैं जो सिलेक्ट हो गए हैं या फिर जो आपसे पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप उनसे कुछ ना कुछ सीखते चलें इस प्रिपरेशन में।
बिल्कुल।
तो ये जैसे आपने प्रीलिम्स का बताया है ना, मेंस की भी तैयारी आपने साथ साथ की, तो अगर हम मेंस स्पेसिफिक जाने अगर कि मेंस की अप्रोच क्या होनी चाहिए, तो उसके बारे में बताएं आपकी कितने पेपर होते हैं मेंस में और आपकी क्या स्ट्रेटजी थी सारे पेपर्स को लेके।
जी। जी। मेंस में बेसिकली 4 पेपर्स रहते हैं।
हम्म।
पेपर 1 और पेपर 3 सब्जेक्ट ओरिएंटेड रहते हैं, जिसमें जो 12 सब्जेक्ट्स थे आपके प्री में, प्रीलिम्स में, वो आते हैं सब्जेक्टिव फॉर्म में।
हम्म। हम्म।
100 marks law subjects, 100 marks each रहते हैं।
Law subjects. Hmm. हम्म।
पेपर 2 आपका रहता है मेनली इंग्लिश ओरिएंटेड, कि पहले एसेज आते हैं, इंग्लिश नहीं मैं बोलूँगा लैंग्वेज पेपर है, क्योंकि हिंदी मीडियम में हिंदी एसेज रहते हैं, तो उसमें 2 एसेज रहते हैं 40-40 मार्क्स के, आर्टिकल राइटिंग, एक समराइजेशन रहता है, बाकी 2 40 मार्क्स के ट्रांसलेशन रहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस फोर्थ पेपर रहता है जजमेंट राइटिंग का, जिसमें एक सिविल जजमेंट, एक क्रिमिनल जजमेंट, एक इशू फ्रेमिंग और एक चार्ज फ्रेमिंग के क्वेश्चंस आते हैं। अब इसमें मुझे ये चीज़ लगती है, मैंने जैसे स्ट्रैटेजी बनाई थी कि मैंने चारों पेपर पे इक्वली फोकस किया था, क्योंकि पास्ट एक्सपीरियंस में मेरा ये था कि पेपर 2 और पेपर 4 में मेरे थोड़े कम मार्क्स थे, जो कि लैंग्वेज पेपर और जजमेंट राइटिंग है।
हम्म।
जजमेंट राइटिंग में एज कम्पेयर टू अदर्स मेरे ठीक मार्क्स थे, क्योंकि मैंने जजमेंट अपने ब्रदर इन लॉ से सीखा हुआ था, बाकी मैंने बुक्स भी रेफर करी हुई थी, तो उसकी प्रैक्टिस मुझे थोड़ी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर जो पेपर 2 था जिसमें ट्रांसलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, 40 मार्क्स का हो गया है अब, तो उसमें ऐसा होता है कि आपको या तो पूरा एक मार्क मिल जाता है या तो पॉइंट में समथिंग मिलता है, मैथमेटिकल कैलकुलेशन रहते हैं उसमें।
मैथमेटिकल एक कैलकुलेशन।
तो ट्रांसलेशन वो जो पेपर है वो बहुत काफ़ी स्कोरिंग भी है और काफ़ी क्रिटिकल भी है कि आपकी मार्किंग बहुत नेगेटिव भी जा सकती है उसमें। तो मैंने ज़्यादा फोकस उस पर इस बार किया कि मैं ट्रांसलेशन डेली करता था और एस्से राइटिंग, आर्टिकल राइटिंग भी चलती रहती थी साथ में, कि मैंने पॉइंट्स नोट कर लिए थे किसी पर्टिकुलर टॉपिक के जो मुझे लगता था कि आ सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी जो दूसरी कोचिंग्स रहती हैं, इंस्टीट्यूशंस रहते हैं, वो आपको एक अलग लिस्ट प्रोवाइड करते हैं, मटेरियल प्रोवाइड करते हैं कि ये पॉइंट्स हैं, आप इसे एलेबोरेट कर सकते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो उससे एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है कि कोचिंग्स जो जैसे alec है, वो आपको पॉइंट्स प्रोवाइड करेगी, वो आपको एकदम रेडीमेड आर्टिकल नहीं दे देगी। तो उससे आपके आर्टिकल राइटिंग की जो स्किल रहती है वो ओरिजिनल रहती है। तो आर्टिकल राइटिंग हुई, समराइजेशन, ये सारे, मतलब कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि समराइजेशन, ट्रांसलेशन, ये सब अपन को आगे बेनिफिट नहीं करेंगे, पर एक्चुअल में समराइजेशन आपका जजमेंट राइटिंग में बहुत काम आता है। जब आप प्लेंटिफ की स्टोरी लिखते हो, आप डिफेंडेंट की चीज़ें लिखते हो, तो ये सारी चीज़ें इंटरलिंक्ड हैं। आपका एक एक क्वेश्चन जो आ रहा है आपके पेपर में वो आपको आगे बहुत हेल्प करेगा। तो उस हिसाब से मैंने तैयारी अपनी रखी कि मुझे एक एक क्वेश्चन पे फोकस करना है, किसी में भी एकदम कम नहीं लाने हैं। तो जो पेपर वाला पार्ट है, जो सब्जेक्ट्स वाला है, उसमें मैंने इस प्रिपरेशन में अपने डेली राइटिंग करी
जो 1 and 3 first and हाँ।
paper 1 and 3 की, कि मैं पहले 6 to 8 questions मुझे मिल जाते थे, तो मैं उसी का रात में राइटिंग करता था प्रॉपर। तो वो डेली चली थी मेरी राइटिंग। बाकी alec के पेपर्स भी थे जो मैंने अटेम्प्ट किए थे, उससे भी मुझे बहुत गाइडेंस मिला था नितेश सर से कि कैसे राइटिंग होनी चाहिए। और पेपर 2, पेपर 4 मैंने बहुत प्रैक्टिस करी जजमेंट राइटिंग की, कि जनरली मतलब कि आप बुक्स ले लीजिए, बुक्स में प्रॉब्लम्स रहती हैं, प्रॉब्लम्स नहीं भी रहती तो कोई आपका फ्रेंड अगर लिटिगेशन कर रहा है या कोई भी ऐसा लॉ फ्रेंड है जो एक प्रॉब्लम बना सकता है, आप उस पर जजमेंट लिख सकते हैं अगर आपके पास मटेरियल की कमी आपको ऐसा लगता है तो। पर आप अपना टाइम्ड जजमेंट कीजिए कि जैसे आप जजमेंट राइटिंग के लिए आप आगे बढ़ रहे हैं कि हम जजमेंट लिखेंगे, मेन प्रॉब्लम वहाँ पे राइटिंग की नहीं होती, मेन प्रॉब्लम रहती है कि आप अपना पेपर कैसे कंप्लीट करो। और ये पूरे मेंस के पूरे चारों पेपर की रहती है। जैसे इस एग्जाम से पहले जो मेरा मेंस नहीं निकला था, उसमें मेन प्रॉब्लम मुझे इसी चीज़ की हुई थी कि मेरा पेपर कंप्लीट नहीं होता था। तो जैसे मैं मॉक टेस्ट देने आता था तो लोगों का पेपर 2 2 घंटे में हो जाता था और मेरा 3 घंटे में भी नहीं हो पाता था। तो इस बार मैंने इस चीज़ पे फोकस किया कि भले ही कुछ भी हो जाए, मेरा पेपर टाइम पे होना चाहिए। तो एक यही अप्रोच आपको बहुत सारे स्टूडेंट्स कैंडिडेट से ऊपर ले जाती है कि आपका पेपर कंप्लीट हुआ है तो आपको कुछ ना कुछ मार्क्स तो देंगे। जी
तो ये थी पेपर 1, 2, 3 एंड 4 की बात।
जी
अब इसमें वही था कि पेपर 1 एंड 3 है तो कहीं ना कहीं जो आप प्रीलिम्स के प्रिपरेशन कर रहे थे तो आप लॉ सब्जेक्ट्स मेंस के अकॉर्डिंगली भी आप प्रिपेयर कर रहे थे, तो वो प्रिपरेशन उस समय कंप्लीट हो रही थी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अब एक सबसे बड़ा एक सवाल आता है कि पेपर 1 एंड 3 तो हम पहले से पढ़ते आते हैं, लेकिन एक जजमेंट राइटिंग का वो कहीं ना कहीं उससे इंटरलिंक्ड है, लेकिन थोड़ा एक डिफरेंट वो है सब्जेक्ट है ना, और सब डिफरेंट पेपर है।
जी बिल्कुल।
उसके अलावा जो एक ट्रांसलेशन होता है, तो ट्रांसलेशन की बात एक आती है जो एस्पिरेंट्स के सवाल रहते हैं कि ट्रांसलेशन की उसको लेके डिफरेंट स्ट्रेटजीज हैं जो चलती रहती हैं, सुनते आते हैं हम, तो उसमें एक बेहतर स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए? क्या ट्रांसलेशन को हम एक साथ ऐसा करें कि लास्ट 1 मंथ में या लास्ट 2 मंथ्स में ही सिर्फ ट्रांसलेशन कर रहे हैं, या फिर सिर्फ वर्ड्स याद कर लें ढेर सारे, तो क्या रहनी चाहिए ट्रांसलेशन को स्ट्रेटजी?
जी। ट्रांसलेशन को लेके स्ट्रैटेजी अपन की ये रहनी चाहिए कि अपन को डिग्लॉट पढ़नी चाहिए, बेयर एक्ट, कि आपको द्विभाषी
जो द्विभाषी आते हैं कि जिसमें इंग्लिश एक साइड लिखी रहती है और हिंदी दूसरी साइड लिखी रहती है, उसी की।
दूसरी साइड लगती है जी, तो एक वो चीज़ रेफर करनी चाहिए। बाकी आप धीरे धीरे अपनी वोकेबलरी इम्प्रूव कर सकते हैं। जैसे जो नॉर्मल हिंदी के सेंटेंसेस रहते हैं, आप हिंदी न्यूज़पेपर पढ़िए।
हम्म हम्म
जो जैसे मैं इंग्लिश मीडियम में मैंने प्रिपरेशन करी है तो मुझे इंग्लिश टू हिंदी में प्रॉब्लम होती है। बाकी जो हिंदी मीडियम है उन्हें हिंदी टू इंग्लिश में प्रॉब्लम होती है ट्रांसलेशन में, तो वो इंग्लिश न्यूज़पेपर डेली पढ़ सकते हैं। बाकी आप खुद से प्रैक्टिस कीजिए डेली। अगर आपके पास मटेरियल कम पड़ रहा है तो एक एमएम जोशी सर की बुक आती है ट्रांसलेशन की, आप वो रेफ़र कर सकते हैं। अगर वो भी आपने की हुई है या आपको कोई और ऑल्टरनेट चाहिए उसका कि क्या मटेरियल हो, तो आप न्यूज़पेपर से कर सकते हैं। आप अपनी जनरल जो बेयर एक्ट है, आप कोई सा भी सेक्शन उठाइए, आप उसका कीजिए ट्रांसलेशन प्रैक्टिस। ले देखिए, प्रैक्टिस आपका होना चाहिए और जो इवेलुएट कर रहा है वो पर्सन एबल होना चाहिए। आप भी इवेलुएट कर सकते हैं खुद का, पर अगर एक दूसरा पर्सन करता है तो वो गलतियां ज़्यादा अपन की उसमें पता चल जाती हैं।
हम्म
आपका कोई साथी कैंडिडेट हो, फ्रेंड हो, आप दो लोग साथ में बैठ के कर सकते हैं, तो एक वो बहुत हेल्प करता है।
हम्म हम्म
प्लस ट्रांसलेशन में एक मेरे ब्रदर इन लॉ ने सबसे ज़्यादा बेनिफिट हुई था मुझे एक चीज़ से कि आप कॉन्वर्सेशन आप उसी भाषा में करो जो आपको प्रॉब्लम दे रही है। जैसे मुझे हिंदी थोड़ी सी दिक्कत होती थी ट्रांसलेशन में, तो मैं हिंदी के जो टेक्निकल टर्म्स, ऐसा नहीं है कि हिंदी आती नहीं है, पर अभी अपन हिंदी में ही बात करें, लीगल हिंदी जी, जी, टर्मिनोलॉजीज, टेक्निकलिटीज जो आती है
हम्म। लीगल जो टर्मिनोलॉजी है। प्लेंटिफ का क्या मतलब है, डिफेंडेंट का क्या मतलब है, इस तरह की भी बात है।
जी जी, इस तरीके से। तो उस तरीके से ही आप अपने फ्रेंड से बात करो। थोड़ा शुरू करने में आपको थोड़ा फनी लगेगा कि आप कैसे बात कर रहे हो या, पर ले दे के वो आपके प्रोसेस में हेल्प कर रहा है, तो आप चालू कीजिए। अगर कोई आपका फ्रेंड भी कंटिन्यू नहीं कर रहा पर आप कंटिन्यू कीजिए, तो धीरे धीरे वो लोग भी पेस में आने लगेंगे कि हम भी उस तरीके से बात करते हैं। फिर आप थोड़े टाइम बाद नोट करोगे कि आप प्रॉपर अच्छे से सेंटेंसेस बना रहे हो। तो सबसे बेनिफिट चीज़ मुझे ये करी थी कि मैंने हिंदी में बात करना चालू कर दी थी। बाकी जनरल जो कोर्ट की भाषा है, language of the court, English Hindi दोनों है, पर 70% ऑफ the काम हिंदी में ही होता है उसका।
हम्म
तो वो भी आपको बाद में भी बेनिफिट करेगी। आप इसे एज अ एग्जाम निकालने के लिए बस ना पढ़ें, आप इसे खुद से ऐसा पढ़े कि मुझे बाद में भी हेल्प करेगा ये।
हम्म।
जी।
तो कहीं ना कहीं इसको एक लैंग्वेज है ये, जिसको आप एक समय के साथ ही आप सीख सकते हो, आप इसको रट नहीं सकते।
रट नहीं सकते जी।
हाँ, तो वो अप्रोच आप फॉलो कीजिए। और बाकी आर्टिकल राइटिंग में जैसे आपने बताया कि आप न्यूज़पेपर पढ़ते थे, बाकी alec के आर्टिकल राइटिंग्स के जो पॉइंट्स प्रोवाइड होते थे आपने उसके थ्रू रिवीजन किया, और जजमेंट राइटिंग किया आपने बुक्स रेफर की, और साथ में आपने हाँ सीखा जजमेंट राइटिंग।
जी बिल्कुल। जी। ब्रदर इन लॉ से मैंने सीखा था।
और आपने जैसा कि बताया कि जो पेपर 1 एंड 3 है वो जजमेंट राइटिंग से ही लिंक्ड है, क्योंकि जजमेंट राइटिंग उसका ही कहीं ना कहीं पार्ट होता है, उसका एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन अगर हम कहें।
प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है जी।
तो इस तरीके से मतलब एक जो बात सामने निकल के आती है वो ये आती है कि आप इस तरह नहीं कर सकते कि आप एक पर्टिकुलर किसी बात को आपने पढ़ लिया एक्सक्लूसिवली से आप उसको पढ़ रहे हो, है ना, और दूसरे सब्जेक्ट पर आपका ध्यान नहीं है, फिर पेपर पे ध्यान नहीं है। आप कहीं ना कहीं अगर आप अपना पेपर 1 एंड 3 लॉ का पेपर पढ़ रहे हैं तो आप ये सोच के चलिए कि इसमें मैं पेपर 4 का क्या प्रिपेयर कर सकता हूँ अभी से। ये कहीं ना कहीं आपका रहेगा।
बिल्कुल
अगर आप बेरक पढ़ रहे हैं तो आप ये सोच के रखिए कि मैं इससे ट्रांसलेशन कैसे प्रिपेयर कर सकता हूँ अभी से।
बिल्कुल।
तो कहीं ना कहीं अगर ये अप्रोच रहेगी तो आपके पास एक बर्डन नहीं आएगा कि अब चलो पढ़ लिया सब, अब जजमेंट राइटिंग पढ़ेंगे, है ना।
जी जी बिल्कुल नहीं।
वो कहीं ना कहीं आपको ये हो सकता है कि लास्ट मोमेंट पर आपको उतनी अच्छी प्रिपरेशन ना हो जितनी अगर आप साथ लेके चलते चीजों को तो हो सकती थी।
बिल्कुल।
तो इस तरह की आप अप्रोच रख सकते हैं मेंस के बात की जाए।
इसमें एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा कि पेपर 4 जजमेंट राइटिंग में आप अपने ट्रायल कोर्ट के जजमेंट्स भी पढ़ सकते हो।
हाँ हाँ। हम्म हम्म
उससे आपको बहुत हेल्प होगी कि कैसे एप्लीकेशन एक्चुअल में होती है एविडेंसेस की, कैसे जजमेंट लिखा जाता है, क्या पैटर्न है उसका।
हम्म हम्म हम्म।
तो उससे आप 2-3 स्टेप और आगे चले जाते हो दूसरे कैंडिडेट से जो सिर्फ बुक्स पे फोकस कर रहे हैं। बुक्स पर्टिकुलरली एमपी के लिए थोड़ी सी कम आती हैं, जैसे एक सर पीवी नाम जोशी सर की आती है, एक भारद्वाज सर की आती है, एक रॉबिनजीत सर की आती है, पर वो जो अभी एट प्रेजेंट फॉर्मेट चल रहा है एमपी जुडिशरी में उससे थोड़ा सा अलग है। तो आप ट्रायल कोर्ट के जजमेंट्स भी पढ़ सकते हो। आप का कोई फ्रेंड या कोई सीनियर जो लिटिगेशन कर रहा हो, आप उससे उनकी हेल्प ले सकते हो इस मैटर।
तो ये रही मेंस की बात, प्रीलिम्स की बात हमने समझी। अब इसके बाद एक बात आती है कि हमने कई इस बात पे बहुत डिस्कशन किया कि जो हमारे ऑब्स्टिकल्स रहते हैं। अब हमारा ये क्या रहता है कि एकेडमिकली चाहे हम बात करें, चाहे मेंटल स्टेट की बात करें, जब हम प्रिपरेशन कर रहे होते हैं कि एक मोटिवेशन रहता है, इनर मोटिवेशन। लेकिन एक बात जो रहती है कि एक हमारा एक कंटिन्यूअस सपोर्ट सिस्टम रहता है।
जी
कुछ लोग हमारे लाइफ में ऐसे रहते हैं जिनको फर्क नहीं पड़ता कि हम लाइफ में क्या कर रहे हैं, है ना, कि आज हमें सक्सेस मिली या ना मिली, वो आपके उस समय जरूर आपके साथ थे जब आपको सक्सेस नहीं मिली थी, है ना।
जी जी
तो एक जो कांस्टेंट सपोर्ट होता है, तो कहीं ना कहीं ये सबको पता होता है कि हर इंसान के पीछे बहुत से लोगों की मेहनत है, है ना, लेकिन उनका जो रिकॉग्निशन होता है, वो एक्नॉलेजमेंट होता है, पता नहीं वो कहीं ना कहीं उसको लोग कोई सामने लाना नहीं चाहता, पता नहीं उससे इतनी एक झिझक रहती है।
जी
वो सिर्फ अगर मैंने जो इंटरव्यू में भी मैंने जितने इंटरव्यू अपनी लाइफ में देखे हैं तो उसमें कहीं ना कहीं मुझे इस बात की कमी लगी है कि उन लोगों का नाम सामने आना बहुत जरूरी है, क्योंकि इससे जो एक फेथ का जो एक सिस्टम क्रिएट होता है कि जो लोग आज किसी इंसान की अनकंडीशनली हेल्प कर रहे हैं, उनके मन में एक बात हमेशा रहनी चाहिए कि देखो, इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं हम चाहते हैं कि हमारी जो मेहनत है उसका एक्नॉलेजमेंट हो।
जी। जी।
आप बहुत कुछ रिवॉर्ड नहीं चाहते हैं, बट एक चाहते हैं कि ये इंसान हमें रिकॉग्नाइज तो करे।
रिकॉग्नाइज।
तो आज मैं चाहता हूं कि इस इंटरव्यू के माध्यम से आप उन लोगों के बारे में बताएं, उनके नाम बताएं कि जो आपका एक कंटिन्यूअस सपोर्ट थे, जिनको फर्क नहीं पड़ता कि पुष्पेंद्र पुष्पेंद्र है या civil judge Pushpendra Garg है, है ना, उन लोगों के बारे में आप बताएं कुछ।
जी। जी। तो जो सपोर्ट सिस्टम की बात करी है वो एक, मुझे ऐसा लगता है कि एग्ज़ाम एक आपके फैमिली का एग्ज़ाम है, आप पर्सनल इंडिविजुअल का एग्ज़ाम नहीं है ये। तो मेरे फादर और मदर को मैं सबसे पहले श्रेय देना चाहूँगा, क्योंकि अगर मेरे फादर मुझे इतना अपॉर्चुनिटी नहीं देते कि तुम अच्छे से एग्ज़ाम दो, बाकी मैं देख लूँगा सारी चीज़ें, तो हो सकता है कि मैं अपना फोर्थ अटेम्प्ट नहीं दे पाता। मैं बहुत अपने आप को फॉर्चुनेट फील करता हूँ कि मेरे फादर ने मुझे इतने अटेम्प्ट के लिए वो किया। जैसे बीच में भी जैसे ड्रॉबैक आते थे कि मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, तो कुछ लोग होते हैं कि वो थोड़ा सा नेगेटिव हो जाते हैं उनके पेरेंट्स या बाकी चीज़ें।
हाँ,
मेरे फादर ने मुझे हमेशा कहा कि कोई बात नहीं, तैयारी करो अच्छे से, बस, और कुछ भी नहीं। वो खुश होते थे कि तुमने बहुत अच्छी तैयारी करी, वो देखते थे कि मैं तैयारी कर रहा हूँ तो वो इस चीज़ को अप्रिशिएट करते थे।
मेहनत मेहनत कर रहा हूँ।
मेरी मदर भी सेम सेम चीज़ इसी चीज़ के लिए करती थी कि आप और अच्छी तैयारी करो, आप बनोगे, आप इसी के लिए ही बने हो तो आप बनोगे, क्योंकि तुम ये रियलाइज़ कर चुके हो कि तुम्हें ये करना है।
हम्म।
बाकी जो सबसे बड़ा रोल प्ले किया है वो मेरी दोनों सिस्टर्स और दोनों ब्रदर इन लॉज ने किया है। बड़े ब्रदर इन लॉ को ही देख के मेरे को इंस्पिरेशन मिली कि मुझे जज बनना चाहिए और एक अच्छा इंसान बनना चाहिए। जैसे ब्रदर इन लॉ मेरे साथ हर स्टेज पे रहे हैं, मेरी बड़ी सिस्टर और ब्रदर इन लॉ।
हम्म।
बाकी कोई ड्रॉबैक आता था तो जो मेरे नेफ्यूज़ हैं कि मनस, मैं नाम लेना चाहूँगा कि मनस्व, पार्थ और समृद्धि, उन लोगों को देख के जो मेरे ड्रॉबैक होते थे वो मेरा मूड लिफ्ट हो जाता था उस सारी चीज़ों से।
हम्म। हम्म।
तो सबसे बड़ा रोल इन सभी लोगों का है। बाकी इनके फैमिलीज का, जैसे जो मेरे ब्रदर इन लॉ की मदर है साधना मैम, साधना आंटी बोलूँगा मैं, उन्होंने मेरा बहुत ध्यान रखा पूरे प्रिपरेशन के दौरान। जो छोटी सिस्टर है गरिमा धारीवाल, उनकी पेरेंट्स ने मुझे बहुत ध्यान रखा मेरा, मुझे हमेशा मोटिवेट करते थे, ये नहीं करते थे कि एग्ज़ाम नहीं निकल रहा तो कब तक तैयारी करेगा या कुछ इस टाइप से। हमेशा एक सपोर्ट सिस्टम की तरह रहे हैं सब, कि नहीं निकल रहा तो आपको हेल्प कर रहे हैं कि क्यों नहीं निकल रहा टाइप से।
बाकी बीच बीच में अपन को इनसिक्योरिटीज आती हैं, तो उसमें आपके फ्रेंड्स बहुत हेल्प करते हैं। मेरा एक बेस्ट फ्रेंड है निखिल नामदेव, मैं उसको बहुत क्रेडिट देना चाहूँगा कि पूरी प्रिपरेशन के दौरान वो मेरे साथ रहा है। बाकी प्रार्थना एक मेरी फ्रेंड है, उसने भी साथ में प्रिपरेशन करी है, वो नेट फोकस्ड है मेनली, तो इन लोगों से मेरी बहुत बात होती है। बाकी जब मैं इंदौर शिफ्ट हुआ था अपनी पहले अटेम्प्ट के बाद, तो जो मेरा सर्कल था उसमें थे आशुतोष और आयुष, वो लोग भी प्रिपरेशन कर रहे थे। तो वो जो मुझे सर्कल मिला वो मुझे बहुत बेनिफिट किया, क्योंकि उन लोगों के साथ मैंने खुद की बहुत सारी चीज़ें सीखी लाइफ की, कि कैसे प्रैक्टिकल रहना है, कैसे अपन को अपनी ऑब्स्टैकल से ओवरकम करना है। हालांकि दोनों मुझसे बड़े हैं एक एक साल, तो उनके एक्सपीरियंस से भी मैंने बहुत चीज़ें सीखी। जैसे मैं भोपाल में ही रहा हूँ, मैं बाहर नहीं रहा जाके, तो वो चीज़ मुझे इंदौर में जाके मैंने सीखी, जो लोग बाहर जाके रहते हैं हॉस्टल्स में, कि कैसे आप दूसरी सिचुएशंस अपार्ट फ्रॉम एग्जाम आप कैसे टैकल करते हो। तो वो मेरे लिए बहुत अच्छा मोटिवेशन था कि उनके सर्कमस्टांसेस देख के मैं कैसे और पढ़ाई करूं, कि हम तीनों एक दूसरे को पुश करते थे, इंक्लूडिंग निखिल, कि कैसे कौन कहाँ गलती कर रहा है। वो लोग आपके, जो लोग आपके बेटरमेंट आपका चाहते हैं, वो आपको डायरेक्टली मुंह पे बताते हैं कि आप यहाँ गलती कर रहे हो, या आप यहाँ ज़्यादा इगोइस्टिक हो रहे हो, या यहाँ आप सही नहीं कर रहे हो, आपको और करना चाहिए, आपका पोटेंशियल से आप थोड़ा कम ही कर रहे हो। अब मेरे में एक ड्रॉबैक है कि मैं जैसे अगर मेरा मन नहीं करता पढ़ने का तो मैं वो पढ़ता ही नहीं हूँ। फिर जैसे मेंस के दौरान मुझे कभी कभार बीच में ऐसा लगता था कि आज मुझे पेपर नहीं देना, तो मैं नहीं देता था जाके, और मूवीज़ देख लेता था, क्योंकि मैं मूवीज़ का भी शौक रखता हूँ देखने का। तो एक वो चीज़ भी होती थी कि फिर मुझे ये लोग ही, मेरे फ्रेंड्स, मेरे फैमिली, ये सब ड्राइव करते थे कि नहीं आपको करना है, अगर एक्चुअल में आपको कुछ करना है तो आपको ये सारी चीज़ें सैक्रिफाइस करनी पड़ेंगी। एक सैक्रिफाइस करने का भी एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल रहता है कि आप कुछ चीज़ें सैक्रिफाइस कर रहे हो इसलिए आपको बड़ी चीज़ें मिल रही है। और ये मैं एज अ कंप्लेन नहीं बता रहा कि मैंने ये सब चीज़ें छोड़ी, ये मैंने खुद के बेटरमेंट के लिए छोड़ी, इसलिए मुझे ये चीज़ें अच्छी लगती हैं, इसलिए मैं वो चीज़ रिग्रेट भी नहीं करता कि मैंने वो सारी चीज़ें नहीं करी। अब इसी में कुछ लोग और भी आते हैं, जैसे मेरे सीनियर्स थे आदित्य सर, प्रियांशा मैम, इन लोगों ने मेरी बहुत हेल्प करी, हालांकि प्रिपरेशन के दौरान नहीं, पर मॉरली, इमोशनल सपोर्ट रहते हैं कि क्या कैसी क्या चल रही है प्रिपरेशन।
इमोशनल सपोर्ट रहता है,
एक बताइए।
तो तो आज अगर जैसे अब मान के चलो कि पुष्पेंद्र अगर आज अपने किसी दोस्त से मिलते हैं तो उनसे पुष्पेंद्र मोहन गर्ग मिलेंगे या फिर civil judge पुष्पेंद्र मोहन गर्ग मिलेंगे?
नहीं, उनसे पुष्पेंद्र मोहन गर्ग ही मिलेंगे। और जो हम लोग रोस्टिंग कल्चर हमारे फ्रेंडशिप्स में बहुत, मतलब मेरे साथ जो मेरे अच्छे दोस्त रहे हैं उसमें रोस्टिंग कल्चर खूब ज़्यादा चलता है कि एक दूसरे को रोस्ट करे बगैर मानते नहीं है।
हम्म।
तो अभी भी वही चल रहा है जब से रिजल्ट आया है।
हम्म।
मैं एक और फ्रेंड का नाम लेना चाहूंगा, मैं भूल गया था, अक्षय पटेल।
हाँ तो। हम्म। हम्म।
उसका जुडिशरी से कोई रिलेशन नहीं है, उसका लॉ से कोई रिलेशन नहीं है। और विकास चौधरी, इन लोगों ने मेरी खूब हेल्प करी। मतलब इनसे आप 5-5 6-6 महीने बात नहीं करो, उसके बाद बात करो तो चीज़ें ऐसा लगता है कि वहीं पे स्टैंड करती हैं सारी, और एकदम माइंड एकदम अपलिफ्ट हो जाता है कि आपने बहुत बढ़िया आप काम कर रहे हो, आप चलते चलो।
हम्म।
जी।
इसमें एक जो बात आती है कि हाँ, कई बार ऐसा होता है कि हम हमारे साथ बहुत से लोग प्रिपरेशन कर रहे होते हैं और हमारी काफ़ी अच्छी बॉन्डिंग हो जाती है उन लोगों से।
बिल्कुल।
लेकिन ऐसा होता है कि आपने साथ में मेहनत की और आपकी मेहनत भी आपने इक्वल मेहनत की, आपको लगता है प्रिपरेशन अच्छी थी आपकी बहुत है, लेकिन उसके बाद भी आपकी या तो आपकी कुछ ना कुछ कमी रहती है या फिर बहुत से फैक्टर्स होते हैं और जिसमें आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं हो पाया, किसी न किसी कारण से रुक गया। तो उसमें एक बहुत कई एक बात आती है कि वो एक रुकावट आ जाती है वो कहीं ना कहीं उस बात से कि सब कुछ सही है, आपको पता है कि आपका दोस्त आज भी आप वैसा ही है, लेकिन वो ये एक झिझक रहती है जो आप कहीं ना कहीं उसको बात करने से अप्रोच करने, कल को अगर आप प्रिपरेशन साथ में नहीं कर रहे होते और उसका सिलेक्शन हो जाता तब कोई बात नहीं थी, लेकिन अब चूंकि आपने साथ में प्रिपरेशन की और आपका नहीं हुआ उसका हो गया, तो इसमें एक कहीं ना कहीं झिझक रहती है दोनों तरफ से, है ना।
हम्म। जी। ओके।
जिसका सिलेक्शन हो गया है उसको ये लगता है कि मेरा दोस्त इस मेंटल स्टेट में होगा कि मुझसे बात कर पाएगा, है ना, उसको कहीं कैसा लगेगा।
हम्म
और जिसका नहीं हुआ उसको ये लगता है कि कहीं जो मेरा दोस्त था कहीं वो उसको लग नहीं रहा है लेकिन कहीं वो बदल तो नहीं गया है।
हम्म।
तो ये इनसिक्योरिटी रहती है दोनों तरफ से।
ओके।
तो आपको क्या लगता है, मतलब आप अगर इस इनसिक्योरिटी को अगर आपको ऐसा लगता है कि आप तोड़ना चाहो, ब्रेक करना चाहो, आपके कोई भी आपका एक ओपिनियन हो इस बात पे।
जी, इसमें मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि जो मेरे बेस्ट फ्रेंड्स रहे हैं अभी तक, जो डे वन से हैं, उनको हम लोगों में ये चलता है कि हम लोग सीधे डायरेक्ट रीच आउट करते हैं कि कोई भी प्रॉब्लम होती है तो जब से रिजल्ट आया, अभी अराउंड 1 मंथ हो गया है, एज सच तो मैंने किसी के साथ ये एक्सपीरियंस किया नहीं है, क्योंकि ऐसा कुछ हो, मैं तो सभी से बात कर रहा हूँ, सब लोग मुझसे भी बात कर रहे हैं और कोई ऐसा बैरियर नहीं है कि मेरा सिलेक्शन हुआ है दूसरे का नहीं हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
हम लोग एक दूसरे को और बढ़ा ही रहे हैं ले दे के।
हम्म,
असल में हो ये रहा है कि हम लोग बीच में प्रॉब्लम्स भी रख लेते हैं कुछ की, कि जैसे कोई क्वेश्चन हुआ लॉ का कि इस पे रिसर्च करके दे, या इस पे जजमेंट आए इसकी मुझे समरी दे, इस टाइप से खुद को एक दूसरे को काम भी अलॉट करते रहते हैं, तो ये सारे डिफरेंसेस नहीं आते, क्लैरिटी रहती है थोड़ी।
हाँ। हम्म। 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 अब ये थोड़ी इसलिए जरूरी है, तो कहीं ना कहीं वो ये रहता है कि जैसा कि आपने इनिशियली जो आपने कुछ बातें बताई थी कि हर एक इंसान का एक टाइम पीरियड रहता है है ना?
जी।
तो अगर आपको लगता है कि आपका टाइम पीरियड थोड़ा बेहतर है कंपेरेटिवली जो चल रहा था, और आपके किसी दोस्त का टाइम अभी वो टाइम आया नहीं, उसका भी आने में थोड़ा वक्त लग रहा है, तो जब तक उसका वो नहीं आ जा रहा, जब तक आप उसके साथ रहें, ये आपकी मोरल ऑब्लिगेशन है।
हम्म। जी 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 जी, बिल्कुल।
मतलब इस पे आप, इससे आप, इस पे मतलब आप, आपको कोई कहेगा नहीं कि ये करना है।
बिल्कुल। ये हाँ बिल्कुल।
<clears throat> ये आपको खुद से करना है।
नहीं, और इससे ये चीज़ आ जाती है कि दिन के एंड में आप बात किससे कर रहे हो।
<clears throat>
ले देके जो प्रिपरेशन से पहले आप जिससे बात कर रहे थे, आप प्रिपरेशन के बाद भी उसी से बात करो, क्योंकि सिलेक्शन के बाद आपको कितने, मतलब एक आध दो महीने तक फोन आएंगे ज़्यादा से ज़्यादा।
हम्म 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 हम्म
उसके बाद आप किससे बात करोगे? आप बात तो उन्हीं लोगों से करोगे जो आपके जेन्युइन लोग हैं।
हम्म।
तो वही चीज़ है कि वो हमेशा बनी रहती है।
वो हमेशा बनी रहती है, वो कभी नहीं टूटती। इसके बाद जो बात आती है, आपने जैसे सेक्रीफाइसेस की बात की कि जो सेक्रीफाइसेस आपने किए हैं वो वर्थ it थे, है ना?
जी।
कि आप जो पाना चाहते थे उसके लिए अगर वो सेक्रीफाइस आपको और भी करने पड़ते तो आप करते, है ना?
बिल्कुल। बिल्कुल।
और उसके लिए आपको कोई रिग्रेट नहीं होता।
जी।
तो जब हम इतने सारे सेक्रीफाइसेस जब हम करते हैं तो हमारे माइंड में फियर आता है, डर भी आता है कि आज हम इतना कुछ सेक्रीफाइस कर रहे हैं और वो रिजल्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा।
जी। जी।
तो हम जब भी एक तो हमारा फियर रहता है जब हम प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, दूसरा सबसे बड़ा फियर होता है जब आप एग्जाम हॉल में जा रहे होते हो।
जी।
वो हमें सबसे बड़ा प्रिपरेशन में जो फियर होता है वो तो ये है कि चलो आज फियर है तो किसी दोस्त से बात कर ली वो चला जाएगा, कल ब्रेक ले लिया थोड़ा घूम लिया तो चला जाएगा।
जी। जी।
लेकिन एग्जाम हॉल में जब आपको एंटर करना है तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है अभी।
जी।
आपको डर लग रहा है कि इतने सालों की जो मेहनत है, ये जो अगर प्रीलिम्स की बात करें तो 2 आवर्स का टाइम है अपने पास, और इसमें कहीं थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो गया अगर, तो हमारी जो मेहनत है वो खराब हो सकती है।
जी।
तो वो जो फियर रहता है कहीं ना कहीं वो ऐसा एक है जो एस्पिरेंट होता है उस फियर को सिर्फ वही फील कर सकता है और वही बता सकता है कि वो क्या है। तो उसको आपने कैसे टैकल किया?
जी। इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि जो प्रिपरेशन फेज़ वाला फ़ियर है, वो आपका टाइम टू टाइम तो रहेगा। जैसे मुझे भी बहुत डर लगता था, मुझे इनसिक्योरिटी बहुत लगती थी अपने पहले 2 अटेम्प्ट्स में, कि जब वैकेंसी नहीं आ रही थी तब मुझे बहुत फ़ियर लगता था कि मैं कुछ कर भी पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि अगर मैं लिटिगेशन में उतरा, भले ही मेरे फादर की ऑलरेडी एस्टैब्लिश्ड लिटिगेशन है, मैं सेकंड जनरेशन लॉयर होता, पर मुझे एटलीस्ट उनका कंटिन्यू करने में, उनका जो खुद का नाम स्टैब्लिश करने में मुझे एटलीस्ट 2 इयर्स लगते, जो कि मैं 2-3 साल तो यहाँ पे ऑलरेडी दे चुका हूँ, 2 इयर्स और।
हम्म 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 हम्म। और 2 इयर्स और। हम्म
तो ये चीज़ मुझे बहुत इनसिक्योरिटी होती थी, पर इसका इलाज यही होता था कि आप अपने साथ पॉजिटिव लोगों का रखें हमेशा।
हम्म हम्म
आप अपने पूरे प्रिपरेशन फेज में नेगेटिव लोगों से दूर रहें।
हम्म
तो पॉजिटिव लोगों में मेरे जैसे ब्रदर इन लॉ, मेरी सिस्टर, दोनों नेफ्यूज, नीस, बाकी पेरेंट्स, बाकी फ्रेंड्स, इन लोगों से बात करके, अब जैसे जब वैकेंसी नहीं आ रही थी, मैंने अपने ब्रदर इन लॉ से बात करी कि मैं इससे अच्छा लिटिगेशन कर लेता हूँ अभी, क्योंकि कोरोना से तो अभी समझ में नहीं आ रहा कि वैकेंसी आएगी कि नहीं।
हम्म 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 हम्म
तो उन्होंने यही बोला कि ये सारी चीज़ें सब सही हो जाएंगी। मतलब कि तुम अभी आज प्रेजेंट डे पे फोकस करो, तुम ज़्यादा फ्यूचर का मत सोचो और ना पास्ट का सोचो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आज जो तुमने सुबह प्लान किया था अपना, वही करो, अपना प्लान एग्जीक्यूट करो।
वही सोचो और वही करो बस। हम्म। हम्म।
बाकी हो सकता है वैकेंसी कल आ जाए, इतनी अनसर्टेन है।
हम्म। हम्म।
तो कल अगर आ गई तो आपने अभी का समय अपना फ्यूचर का सोच के बर्बाद कर दिया।
हम्म।
तो आप जिस मिशन पे लगे हो आप वो एटलीस्ट पूरा तो करो।
हम्म।
बाकी अगर नहीं सिलेक्शन होगा तो आपके लिए गॉड ने और अच्छा कुछ लिखा होगा।
हम्म।
तो ये चीज़
वो है कि कल कल का सोच के कहीं आज खो दिया आपने।
आज हो दिया। जी।
हाँ, तो कहीं ना कहीं हाँ वो वाली बात है।
और हाँ, और इसमें ये भी चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा कि पॉजिटिविटी मेंटेन रखने के लिए आप, जैसे मैं श्री गौर गोपाल दास जी को फॉलो करता हूँ, मेरे फादर के भी एक गुरु जी हैं, उनको भी फॉलो करता हूँ मैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो थोड़ा सा एक पॉजिटिव माइंडसेट रहता है कि मैं अच्छा करूँगा।
हम्म।
और जो प्रिपरेशन फेज वाला फियर है वो आपका जाता है आपके प्रिपरेशन करते समय, कि आप अगर अपनी चीज़ों को इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे अपने प्लान को, आप जो ग्राउंड वर्क है अगर आप वो ही नहीं कर रहे तो वो स्पेस बना लेता है फियर की।
हम्म। हम्म।
अगर आपने उतना, आपने जैसे 10 to 12 hours मैंने बताया कि आप जब एग्जाम आ गया है तब आप दे सकते हो इतने, तो अगर आप इतना टाइम अपने प्रिपरेशन में दे दोगे तो आपका फियर का समय ही कब बचा कि आप सोच रहे हो कि मेरा नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
बाकी आपको डेली चोर्स के काम करने में तो आपको वो है ही कि आप इतना टाइम तो लगा ही दोगे।
हम्म। हम्म।
तो जो प्रिपरेशन फेज वाला फियर है वो ये चीज़ ऐसे आप डील कर सकते हो। बाकी जो एग्जाम फियर वाला, एग्जाम हॉल वाला फियर है वो आप ऐसे निकाल सकते हो कि आपकी प्रिपरेशन इतनी तगड़ी हो कि आपको अंदर एग्जाम हॉल में घुसते से ही लगे कि सिर्फ पेपर ही तो लिख के आना है, 2 घंटे का है, हाँ, कि आपने इतनी प्रैक्टिस करी हो।
हम्म। 2 घंटे का ही तो टाइम है, हो जाएगा। हाँ, तो कहीं ना कहीं हम इस बात को इस तरह ले सकते हैं कि ये एक प्रोसेस है।
जी।
आपका मोटिवेशन डिमोटिवेशन एक दिन में डिसाइड नहीं होता।
जी।
आपकी जो थॉट प्रोसेस है वो इतने समय से रही है, जो आप जिस तरह के लोगों आपके आसपास रहे हैं उनसे आपने जो सीखा है पॉजिटिविटी, वो कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट होती है आप जब एग्जाम देने जाते हो उस समय।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो वो कहीं ना कहीं प्रोसेस का पार्ट है, तो आप एक दो दिन में उसको सीख नहीं सकते, और आप धीरे धीरे करके ही आप इनकॉर्पोरेट करोगे।
बिल्कुल।
तो ये वाली बात हो गई। एग्जाम फियर की एक जो बात थी वो मुझे लगता है कहीं ना कहीं बहुत बड़ा एक सवाल रहता है और एक डर रहता है कि जो इतने सेक्रीफाइसेस करने के बाद भी अब मंजिल हासिल होगी या नहीं होगी, तो वो वाली एक बात रहती है। अब इसमें एक बात एक जो सामने निकल के आती है वो ये आती है कि जब जब प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो बैलेंस बहुत हमारा कहीं ना कहीं बैलेंस बिगड़ता है। बैलेंस इन the sense कि एकेडमिक्स पे हम फोकस कर रहे हैं, प्रिपरेशन पर फोकस्ड है हमारा पूरा, लेकिन हम कहीं ना कहीं अपने दोस्तों से दूर होते जाते हैं, फैमिली मेंबर्स से दूर होते जाते हैं। तो क्या वो दूर होना जरूरी है? और अगर वो दूर होना जरूरी है तो क्या उसकी कोई एक्सटेंट होनी चाहिए कि एक्सेसिव, क्या वो एक एक्सेसिव नहीं होना चाहिए कि अब इतना हो गया कि हम सबसे दूर हो गए हैं, अब सिर्फ हम बच्चे हैं और हमारी प्रिपरेशन बची है। तो इस बारे में आपको क्या लगता है?
जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जो मैं इंटरव्यूज़ में मैं जब प्रिपरेशन करता था तो मैं दूसरों के इंटरव्यूज़ देखता था यूट्यूब पे कि मैं और क्या, जैसे मैं रिकमेंडेशन दे रहा हूँ दूसरों को, सजेस्ट कर रहा हूँ चीज़ें कि मैं कैसे अप्लाई कर सकूँ।
हम्म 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 हम्म
तो ये क्वेश्चन कभी भी नहीं आता है कहीं पे।
हम्म हम्म
और जो मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया है कि ये जो प्रोसेस है कि आप गए प्रिपरेशन मोड में, तब आप, मेरे हिसाब से मैं जो रिकमेंड करता हूँ कि आप दूसरों से, आप आपके फ्रेंड्स दोनों टाइप के रहते हैं, पॉजिटिव भी रहते हैं, नेगेटिव भी रहते हैं।
हम्म हम्म
तो जो नेगेटिव लोग हैं आप उनसे थोड़ा सा डिस्टेंस कर सकते हैं मेरे हिसाब से कि, और इस प्रोसेस, और सेम विद फैमिली, जो नेगेटिव होते हैं वो रिलेटिव्स कुछ होते हैं आपके, तो आप उनसे भी थोड़ा सा डिस्टेंस कर सकते हैं कुछ टाइम के लिए।
हम्म
बाकी जो आपके नेगेटिव फ्रेंड्स भी हैं जो नॉर्मली रहते हैं, सब हर हर ग्रुप में रहते हैं, तो वो अगर आपके एक्चुअल फ्रेंड्स होंगे तो वो आपके साथ स्टिक करेंगे, भले ही आप उनको फ़ोन कर रहे हो नहीं कर रहे, या आप 6 मंथ्स में भी बात नहीं कर रहे, पर फिर भी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी होती है कि वो व्यक्ति दूसरी चीज़ में बिजी है अभी।
हम्म हम्म अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी है। हाँ, उसको बस ये समझ आना चाहिए कि बात वही है कि क्वालिटी क्वांटिटी मैटर नहीं करती आपकी किसी के साथ कन्वर्सेशन की, क्वालिटी बहुत मैटर करती है।
हाँ कि बिल्कुल।
अगर वो आप 4 महीने बाद भी आपकी बात हो रही है तो आपको ऐसा लग रहा है कि यार वो जो कनेक्टिविटी थी, वो बॉन्डिंग थी, वो आज भी वैसी ही है।
बिल्कुल।
इस तरह के अगर दोस्त पास रहते हैं तो एक अच्छा लगता है, वो उनमें झिझक नहीं रहती कि अरे यार इस दोस्त से तो हमारी इतने टाइम से बात ही नहीं हुई, अब बात करेंगे इसको कैसा लगेगा। तो वो जहां बैरियर आपका नहीं है, उन दोस्तों को अपने साथ हमेशा रखें मतलब।
बिल्कुल। इस पे मैं एग्जाम्पल देना चाहूँगा अपने फ्रेंड्स का ही।
हम्म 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 हम्म
मेरे जो स्कूल के फ्रेंड्स हैं, परियुल, अनिमेश, ऑडी, नेमा, इतिश्री, गौरव, इन लोगों के इन लोगों ये लोग जब ये लोग सब बाहर वर्क करते हैं, क्योंकि सबकी प्रोफाइल कुछ, कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है।
हम्म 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 हम्म
तो ये लोग जब भोपाल आते हैं, मेनली तो सब भोपाल बेस्ड ही हैं, तो जब भोपाल आते हैं मिलने तो मैं इनसे नहीं मिल पाता था प्रिपरेशन के लिए।
हम्म हम्म हम्म
अब क्योंकि ये प्रिपरेशन फेज में कभी गए भी नहीं, तो ये लोग समझ, फिर भी ये लोग इतने अंडरस्टैंडिंग थे इन लोगों में कि ये क्यों नहीं आ रहा है, ये सब समझ लेते थे कि हम लोग एक एक साल, डेढ़ डेढ़ साल नहीं मिलते थे, तो भी इन लोगों को कंप्लेंट्स नहीं रहती थी।
हम्म हम्म समझ लेते थे। हम्म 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 हम्म।
हालांकि थोड़ी बहुत तो रहती है हर जगह, पर वो लोग इतनी अंडरस्टैंडिंग के थे कि मैं नहीं मिल पाता।
हाँ वो तो
अब जैसे मेरे कॉलेज फ्रेंड की शादी थी, जब मैरिज I बीच में, तो मैं उसमें नहीं जा पाया, क्योंकि सीधी सी बात है कि प्रीलिम्स है एक महीने में।
हम्म हम्म हम्म
मैं मेरी ऐसी थिंकिंग रहती है कि आपको उस समय जो आपका प्रिपरेशन फेज है, जब एग्जाम सर पे है, तो आपको कहीं और किसी पार्टीज इन सब में नहीं जाना चाहिए, क्योंकि आप तो वो सिर्फ 2-3 घंटे अफेक्ट नहीं होते, वो आपके 3-4 दिन अफेक्ट हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। आप एक ट्रैक से चले जाते हो, आपके जो थॉट प्रोसेस थी वो उसमें ब्रेक आ जाता है।
ब्रेक आ जाता है आपको। जैसे आप थोड़े टाइम से चीज़ों से वंचित हो कि मेरे को सोशल मीडिया अभी नहीं अपनाना, तो आप जब वहां जाते हो तो आप बहुत इन्फ्लुएंस हो जाते हो।
हम्म।
आपको एकदम से ऐसा होता है कि
मैं बहुत कुछ मिस कर रहा था।
बहुत कुछ मिस कर रहा हूँ मैं, ये क्या कर रहा हूँ, मेरे को तो ये चीज़ करनी चाहिए।
हम्म।
तो वो चीज़ बहुत अफेक्ट करती है आपकी प्रिपरेशन में।
हम्म।
तो मैं उस चीज़ से बता रहा था कि मैं उसकी मैरिज में नहीं जा पाया।
हम्म।
उसे कंप्लेंट्स थी शुरू में, पर बाद में क्योंकि अंडरस्टैंडिंग अच्छी थी तो हम लोगों की बात हुई बाद में।
हम्म। हम्म।
तो अभी भी वो बहुत अच्छी फ्रेंड है मेरी। तो ये चीज़ें रहती हैं कि अंडरस्टैंडिंग कितनी है आप लोगों में।
हम्म।
और ये प्रोसेस एक छटनी का काम करती है लेके, कि फिल्टर हो जाते हैं वो दोस्त जो इस चीज़ को लेके।
हम्म। हाँ, वो सिर्फ इसलिए वही वाली बात होती नहीं कि अगर आप किसी से आपको मस्ती मजाक करना है, आपसे बातचीत करनी है, घूमने जाना है, पार्टी करनी है, तो आपके ढेर सारे दोस्त हैं, कोई उसकी कमी नहीं है।
हाँ, ढेर सारे दोस्त, सही सही बात।
लेकिन वही है कि आपको समझने वाले बहुत कम दोस्त मिलेंगे आपको, ना।
समझने वाले बहुत कम हैं, बिल्कुल।
तो वही है कि जो आपको समझने वाले दोस्त हैं उसको अगर उनको तो आपको साथ लेके चलना पड़ेगा, है ना।
बिल्कुल।
और वो आपको साथ रहेंगे तो ये जो पॉजिटिविटी वाली बात जो आती है, बैलेंस की बात आती है कि आपकी पढ़ाई भी चल रही है, लेकिन जब आपको डिमोटिवेट आप हो रहे हो तो आपने किसी दोस्त को फोन कर लिया, क्योंकि बहुत सी ऐसी मतलब बात होती है जो हमने पेरेंट्स को नहीं बता पाते, अपनी फैमिली मेंबर्स को नहीं बता पाते, तो हम चाहते हो परेशान ना हो।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल।
अपने दोस्तों को वो बात सारी बातें हम खुल के बता सकते हैं कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम्स हो रही है, मैं डिमोटिवेट हो रहा हूँ, ये हो रहा है। तो कहीं ना कहीं वो जो आपका सपोर्ट सिस्टम है वो आपकी रेस्क्यू के लिए आता है, इस समय हेल्प के लिए आता है।
बिल्कुल।
तो इस तरह से हम अपने जो अपना बैलेंस एक बना के चल सकते हैं अपनी प्रिपरेशन में, और बाकी जो अपनी हमारी जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज हैं, जो दोस्त हो गए है ना, फैमिली हो गए, और उन सबके साथ में इस तरह से।
बिल्कुल।
और मेरे हिसाब से वो थोड़ा जरूरी है, क्योंकि आपकी प्रिपरेशन अगर मोनोटोनस होगी तो एक वक्त के बाद आपको कहीं ना कहीं इश्यूज होने पड़ेंगे, आपका आउटपुट उतना नहीं निकलेगा।
जी जी। बिल्कुल। बिल्कुल एक्स्ट्रा को करिकुलर एक्टिविटीज़ को ज़्यादा भी फोकस करना चाहिए जब एक बार आपका प्रिपरेशन फेज थोड़ा सा आपको ऐसा लगने लगा है कि आपका बहुत अच्छा, मतलब तैयारी अभी अच्छी चल रही है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो जैसे मैं फुटबॉल खेलने जाता था, टर्फ, आजकल टर्फ फुटबॉल बहुत फेमस है, मैं वहाँ जाता हूँ खेलने।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं साइकिलिंग करता था, बाकी रनिंग पे भी जाता था कभी कभार, या अपने नेफ्यूज़ के साथ खेल लिया, या अपने फ्रेंड्स के साथ खेल लिया।
हम्म। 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 हम्म।
तो बीच बीच में ये सारी चीज़ें आपको, जैसे कोई व्यक्ति है जो सिर्फ 8 to 9 hours पढ़ सकता है, उसे लग गया है कि मेरी कैपेसिटी इतनी है और मैं बाहर वो एंगेज नहीं हो रहा को करिकुलर।
हम्म। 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 हम्म।
बाकी जब वो एक्सरसाइज करता है, बाकी दूसरी एक्टिविटीज़ करता है, जैसे मेडिटेशन हुआ, मैं डेली सुबह उठ के मेडिटेशन करता था।
हम्म। हम्म।
पहले सुबह उठ के 2 ग्लास पानी पिया, फिर मेडिटेशन किया।
हम्म।
तो उससे क्या होता है कि आपकी एरियाज खुल जाते हैं कि आप जहां आप 8 to 9 hours दे रहे थे वहां आप 10 to 12 hours दे सकते हो।
हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ मुझे बहुत हेल्प की कि आप अपनी प्रिपरेशन में कि आप कंटिन्यूटी बनाए रखें।
आप एक मोनोटोनस ना होने दे अपनी प्रिपरेशन को कि सिर्फ वही चल रही है और आप सीधी सी बात है, आप परेशान हो जाओगे उसके बाद में, क्योंकि अब किसी भी इंसान से पूछो तो उसको आप एक होती नहीं कि प्रिपरेशन मैंने इसलिए इतने अच्छे से कि मुझे इंटरेस्ट आ रहा था।
हाँ, परेशान हो जाते हैं उसमें।
वो मुझे ऐसा लगता है कि इंटरेस्ट शायद कुछ महीने तक आता है, उसके बाद फिर अगर आप बैलेंस नहीं बनाओगे अपनी लाइफ का और अपनी प्रिपरेशन का, तो कहीं ना वो इंटरेस्ट आना बंद हो जाएगा।
हम्म, बंद हो जाता है।
हाँ, तो ये वाली बात है। तो ये हमने समझा जो एग्जाम फियर होता है, प्रिपरेशन फियर होता है ना। उसके बाद लाइफ में बैलेंस कैसे बना के चलना है प्रिपरेशन के दौरान, वो बात भी हमने समझी। अब इसमें जो एक बात आती है कि जो आखिरी इसका स्टेज होता है इस एग्जाम का, जिसको हम इंटरव्यू के नाम से जानते हैं, है ना, वाइवा बॉस कहते हैं जिसको हम कई बार। तो उसमें एक बात आती है कि इंटरव्यू की प्रिपरेशन को लेके बहुत सी मिथ्स हैं कि प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा हमें प्रिपरेशन करनी पड़ती है, मेंस जैसा एक कोर्स होता है। तो इसके बारे में आपका क्या कहना है, मतलब आपका क्या ओपिनियन है कि जो इंटरव्यू बोर्ड होता है वो हमसे क्या एक्सपेक्ट करता है और जो उसकी एक्सपेक्टेशंस हैं उसको हम अपने अंदर कैसे इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं।
मैं एग्जैक्ट एक्सपेक्टेशंस तो नहीं बता सकता, पर मुझे ऐसा लगता है कि इंटरव्यू बोर्ड ये चाह रहा है कि आप कॉन्फिडेंट हो जो आप बोल रहे हैं, आप जो आपसे पूछा गया आप उतने ही जवाब दे जितना आपसे पूछा गया है, आप प्रिसाइज रहें और आपको लॉ की क्लैरिटी हो।
हम्म। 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 हम्म।
आपने जो आपका कोर्स रहा है पूरे समय प्रिपरेशन का, तो आपने वो टाइम यूटिलाइज किया हो कि जैसे मेरे में गैप ईयर था, तो मैंने गैप ईयर को कैसे एक्सप्लेन किया, ये चीज़ उनको सही लगे, जो चीज़ वो मुझसे पूछ रहे हैं मुझे क्लैरिटी हो उस चीज़ की कि मैंने रिसर्च करी तो किस चीज़ पे रिसर्च करी है, मुझे वो सारी चीज़ें पता हो कि मैंने क्या किया है। जैसे मैंने मेंस के बाद कोर्ट जाना चालू कर दिया था, तो उन्हें ये चीज़ अच्छी लगी कि मतलब अच्छी, मुझे ऐसा लगता है कि लगी कि मैंने अपना वो टाइम यूटिलाइज किया प्रैक्टिकल एस्पेक्ट जान के।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक्चुअल में होता यह है कि लोग प्रिपरेशन में ही लगे रहते हैं और कोर्ट जाते नहीं है, प्रैक्टिस एक तरीके से अपनाते नहीं है। जैसे कुछ लोगों को 5-6 साल हो जाते हैं प्रिपरेशन करते हुए, 2-3 साल हो जाते हैं। अब जो एक मेन कोर्स है, जब आप सारे सब्जेक्ट्स पढ़ लेते हो तो वो 1, 1.5 या 2 इयर्स तक हो जाता है, कंप्लीट हो जाता है, प्रिपरेशन कंप्लीट है, रिवीजन करते रहना है।
कंप्लीट हो जाता है, आपकी प्रिपरेशन कंप्लीट हो गई, आपको सिर्फ रिवीजन करते रहना है बस अभी। हम्म। हम्म।
पर क्या होता है कि लोग प्रैक्टिकल अगर एस्पेक्ट जान जाते हैं उस चीज़ का, तो वो उन्हें इंटरव्यू में बहुत हेल्प करता है कि जब वो आप आंसर देते हो तो आप में एक अलग कॉन्फिडेंस रहता है देने में।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप क्योंकि प्रैक्टिकल चीज़ जानते हो तो आपके आंसर में भी वो चीज़ झलकती है।
हम्म।
तो वो चीज़ मुझे बहुत हेल्प हुई। प्लस मुझे ये चीज़ हेल्प हुई कि मैंने बहुत सारे मॉक्स दिए।
alec में भी मॉक दिया। बाकी मेरे ब्रदर इन लॉ, मेरी सिस्टर कभी भी मॉक ले लेते थे, mock interview मेरे फादर ले लेते थे, मेरे ब्रदर के कॉलीग्स हैं, उनके फ्रेंड्स हैं, वो लोग ले लेते थे मॉक इंटरव्यूज़।
मॉक इंटरव्यूज दिए आपने। हम्म। हम्म।
हम लोग फ्रेंड्स लोग आपस में एक दूसरे का ले लेते थे।
हम्म। हम्म।
बाकी कैंडिडेट से बात और होती रहती थी, तो एक टच रहता था।
हम्म। हम्म।
बाकी जो बोलने की झिझक है वो प्रैक्टिस से ही जाती थी। तो जितने mock interview हो सके उतने दे सकते हैं।
हम्म। ठीक है। और ये आप इसकी कोई अलग से प्रिपरेशन नहीं होती, जो आपकी जो पर्सनैलिटी आप डेवलप कर रहे हो, है ना, उसको और बेहतर आप बनाते रहिए, और ये कहीं ना कहीं आखिरी में जो उसका रिफ्लेक्शन होगा वो उसी का होगा।
जी। जी।
आप एक दो दिन का आप कोई पर्टिकुलर कोर्स से उसको नहीं कर सकते, वो आपका ओवरऑल डेवलपमेंट वहां पर आपका रिफ्लेक्ट होता है।
बिल्कुल।
तो उस तरीके से आपने इंटरव्यू की प्रिपरेशन की।
जी।
ठीक है, तो आज हमने पुष्पेंद्र से जानी बहुत से उनका जो एक्सपीरियंस था, उससे हर एक छोटी छोटी बातें थी उन्होंने आज हमारे साथ शेयर की। उनके जो ऑब्स्टिकल्स आए थे प्रिपरेशन के दौरान, किस तरह से उनका जो सपोर्ट सिस्टम था, फैमिली फ्रेंड्स, किस तरह से उन्होंने अपना एग्जाम जो फियर था उसको ओवरकम किया, और किस तरह से अपनी जो प्रिपरेशन है और अपनी लाइफ है उसका एक प्रॉपर बैलेंस बना के रखा और एक बेहतर तरीके से प्रिपरेशन की और आखिरी में अपना जो उनका मुकाम था उसको हासिल किया। तो एक आखिरी जो मैसेज अगर पुष्पेंद्र अगर देना चाहें, जो हमारे जो एस्पिरेंट्स हैं जो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जो सब पे एप्लीकेबल हो, तो आपका वो एक आखिरी जो एक सुझाव है वो क्या है?
जी, मेरा सुझाव ये है कि आप अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखिए अगर आप कर सकते हैं तो। आप खुद पे फोकस करें कि आप कितना और अच्छा कर सकते हैं। आप अपना डे टू डे इम्प्रूवमेंट कीजिए। बाकी आप पॉजिटिव लोगों के साथ रहिए और अपना मतलब अफेक्ट मत होइए दूसरे की चीज़ों से। आपको क्रिटिसाइज़ करने वाले भी रहेंगे। जैसे कि रतन टाटा सर बोलते हैं कि जो लोग आप पे स्टोन्स फेंकते हैं तो आप उन पे वापस स्टोन्स ना फेंकें या आप खुद को डिफेंड ना करें, आप वो स्टोन्स लें और उन स्टोन्स का आप मॉन्यूमेंट बनाएं। तो ये मेरा एक सुझाव रहेगा कि आप क्रिटिसिज्म को भी हेल्दी वे में लें, कंपटीशन भी अपने फ्रेंड्स के साथ हेल्दी वे में रखें, बाकी एक कंपटीशन की फीलिंग बनाए रखें बाकी लोगों में भी, तो अपनी प्रिपरेशन आप साथ में चला सकते हैं। जी।
Thank you very much for joining us,
Thank you so much, आपने मुझे प्लेटफॉर्म दिया कि मैं अपनी चीज़ें व्यक्त कर सकूं।
और बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप जो जुडिशरी जो आप सर्विसेज judicial services ज्वाइन करने जा रहे हैं, आप उसमें एक बेहतर योगदान दें, उसके लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you.
Thank you.